Well so good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे दोस्तों आप सभी लोग? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छा हूँ। तो चलिए GST के एक बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक का हम रिवीजन करेंगे और वो टॉपिक है रिफंड। तो दोस्तों यहाँ पे डिस्कशन स्टार्ट करने के पहले मैं बता दूं कि मिशन संभव में जो हम चैप्टर वाइज चार्ट रिवीजन ले रहे हैं GST का, ये चैप्टर वाइज चार्ट रिवीजन जो है इसका यहाँ पे कैसे सब्सक्राइब करना है, आपको फर्स्ट लेक्चर देखना है, साथ साथ में डिस्क्रिप्शन में सब्सक्रिप्शन लिंक देखनी है जिसमें आपको जो है सारी नोट्स आपके लॉगिन में मिल जाएगी आपने सब्सक्राइब करने के बाद। बाकी डिटेल जानकारी जो है मैंने यहाँ पे यस फर्स्ट लेक्चर में दिया है, वो आप पहले दस पंद्रह मिनट जरूर देख लेना जिसमें आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी कि आपको सब्सक्राइब कैसे करना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे <clears throat> अब ये जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है रिफंड, रिफंड ये टॉपिक जो है बहुत सारे स्टूडेंट्स को यहाँ पे थ्योरेटिकल लगता है, लेकिन रिफंड ये चैप्टर में स्पेसिफिकली आपको क्या पढ़ना है और कैसे याद रखना है, ये रिवीजन आपको बहुत हेल्प हेल्पफुल रहेगी। इसलिए इसके पहले भी अगर ये टॉपिक आपने पढ़ा होगा तो हो सकता है मोस्ट थ्योरी बेस लगा होगा, लेकिन चलिए ये चार्ट रिवीजन डेफिनेटली आपको बहुत हेल्प करने वाला है। और अगर ये रिवीजन आपको पसंद आया तो आप ज़रूर लाइक कीजिएगा और अपनी कमेंट्स भी दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए के चार्ट जो है रिफंड, ये रिफंड के चार्ट में पहले मैं पूरी प्रोसेस एक्सप्लेन कर देता हूँ सो that आपके पूरे चैप्टर का मैपिंग आपको मिल जाएगा। और पूरे चैप्टर का मैपिंग आने के बाद कुछ स्पेसिफिक केसेस जो एग्जाम में पूछी ही जाती है रिफंड से रिलेटेड, तो वो स्पेसिफिक केसेस पे एक अच्छा खासा हम डिस्कशन करेंगे और आपको पूरा रिवाइज हो जाएगा। बस आपको क्या करना है कि रिवीजन के बाद ओके मेरा जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने डिस्कस किए वो क्वेश्चन आपको देख लेना है, जिसकी प्लेलिस्ट मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। ओके, बट ये चैप्टर होने के बाद मैं वो भी अपडेट कर दूंगा, तो यहाँ पे वो देख लेना है। और पहले एक काम कीजिएगा, सेल्फ पढ़ लीजिएगा और सेल्फ पढ़ने के बाद ओके अगर कहीं दिक्कत जाती है तो वो प्लेलिस्ट देख जरूर देख लीजिएगा क्वेश्चनर की। तो अगर आप ये दोनों चीज़ें करते हो तो डेफिनेटली आपको एग्जाम के लिए बहुत हेल्प होगा। और इस बार IDT में अस्सी पार, उसके नीचे हम बिल्कुल भी नहीं सोचेंगे। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं रिफंड प्रोसीजर। ओके, इसको ये जो प्रोसीजर है इसको मैं प्रोसीजर वन कहता हूँ, ये मेरे वर्ड्स है जिसको मैं प्रोसीजर वन कहता हूँ। यहाँ पे नॉर्मल रिफंड की प्रोसीजर कैसे है, स्टार्ट से लेके एंड तक पूरा अच्छे से समझ लो। समझ लो ये ओके बंदा है अप्लीकेंट, ओके जिसका रिफंड आ रहा है। रिफंड के अलग अलग केसेस है, जैसे मैं अगर आपको बताऊं तो मोस्ट ऑफ द केसेस मैंने ये चार्ट में कवर करने की कोशिश की है। और अगर आप ये चार्ट पढ़ोगे तो मैंने यहाँ पे लगभग पूरा चैप्टर मैंने चार पेजेस में कवर कर लिया है। तो ये जो पूरा चैप्टर है यहाँ पे ओके, अगर आप रेगुलर बुक के साथ फटाफट देख लेते हो तो भाई साहब ओके बस ये चार पेजेस और क्वेश्चन इतना इनफ है। तो एक्सपोर्ट के केस में आपको रिफंड मिलता है अगर आप एक्सपोर्ट अंडर बॉन्ड करते हो गुड्स या सर्विसेज का।
दूसरा अगर हम देखेंगे तो डीम एक्सपोर्ट एक कॉन्सेप्ट है, ओके, यानी आपने ऐसे नोटिफाइड पर्सन को सप्लाई किया जो यहाँ पे आगे एक्सपोर्ट करते हैं, तो डीम एक्सपोर्ट को अगर आप करते हो तो आपको रिफंड मिलेगा। नेक्स्ट बेटा मर्चेंट एक्सपोर्टर की अगर हम बात करें तो मर्चेंट एक्सपोर्टर के केस में भी रिफंड वो क्या होता है एक बार मैं फिर से आपको रिवाइज कर दूंगा। एसईजेड होगा, जीरो रेट सप्लाई, ओके, जो अंडर बॉन्ड है, ओके, अंडर बॉन्ड है जहां आपको आईटीसी के रिफंड मिलते हैं, जिसको एक फॉर्मूला आपने देखा था रूल 89(4 का, तो ये भी रिफंड जो है आपको यहाँ पे मिलेगा। उसके बाद में इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर, ओके, यानी आपका आउटपुट रेट जो है वो आउटपुट रेट कम है, okay, as compare to input rate, तो वो भी रिफंड मिलेगा। मैंने ये चैप्टर में मैं आपको बहुत अच्छे से रिवाइज करके दूंगा, यानी रियली आप हैप्पी हो जाओगे कि हाँ जो थ्योरी हमने पढ़ी थी फिर से एक बार अच्छी रिवैम्प हो गई है, फिर से अच्छे से हो गया है। ओके, इसलिए ये एंड तक जरूर देखिएगा, एक एक पॉइंट हमारा रिवीजन में आएगा। और दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको ये कहूँगा कि इसके बाद में क्वेश्चनर देख लोगे तो ये चैप्टर पर जब भी कोई क्वेश्चन आए या आने के बहुत चांसेस है तो आप पूरे मार्क्स उसमें ले सको। ओके, इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर, उससे रिलेटेड क्लैरिफिकेशंस, कुछ इंपॉर्टेंट क्लैरिफिकेशंस भी हम देख लेंगे। फिर रिफंड मिलता है यूआईएन, यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर आपके पास होगा तो वो केस में आपको रिफंड मिलेगा। टूरिस्ट हो गए तो, और नेक्स्ट बेटा ओके, फिर बाकी छोटी छोटी केसेस रिफंड की, जैसे आपका एक्सेस कैश लेजर में बैलेंस है तो रिफंड मिलेगा। सीटीपी एनआरटीपी को क्योंकि टेम्पररी रजिस्ट्रेशन है तो रिफंड मिलता है। उसके बाद में कोर्ट के ऑर्डर से refund, finalisation of provisional assessment, wrong payment of tax, excess payment of tax, तो most of the situations refund की जो है मैंने कवर कर लिया। फिर रिफंड ऑर्डर के क्या स्पेशल फीचर्स है ये भी हमने यहाँ देख लिए। और उसके बाद में interest on delay payment of refund ये भी मैं कवर कर लिया। तो चलो सारी चीज़ें फटाफट अच्छे से कवर कर लेते हैं। और ये जो आखिरी वाले टॉपिक्स है मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि एक बार यहाँ पे ओके रिवीजन कर लो, देखो कैसे मज़ा आता है। ना पहला टॉपिक यहाँ पे देखते हैं रिफ अप्लीकेंट। पहले पूरी प्रोसेस समझ लो। रिफंड अगर आपको GST में क्लेम करना है तो रिफंड क्लेम करने के लिए आपको एक डॉक्ट्रिन प्रूव करनी पड़ती है, डॉक्ट्रिन ऑफ अनजस्ट एनरिचमेंट। ये डॉक्ट्रिन ऑफ अनजस्ट एनरिचमेंट क्या होती है, वो मतलब कैसे कि इनडायरेक्ट टैक्स में बर्डन पास ऑन हो जाता है रिसिपिएंट को। रिसिपिएंट को अगर बर्डन पास ऑन हो गया और रिफंड बाद में अगर जनरेट होता है तो अगर ये रिफंड सप्लायर को दे दिया गया तो it unduly enriching supplier at the cost of another, मतलब सप्लायर को डबल बेनिफिट हो जाएगा क्योंकि उसने तो कस्टमर से ले लिया है, तो ऐसे केस में डबल बेनिफिट हो जाएगा। इसलिए ओके बेसिक प्रिंसिपल है doctrine of unjust enrichment. Refund उसको मिलेगा जिसने बर्डन पास ऑन नहीं किया है। अगर उस बंदे ने बर्डन पास ऑन किया है तो जिस पे पास ऑन किया है उसको मिलेगा, और वो ट्रेसेबल नहीं है तो आपका अमाउंट गवर्नमेंट भी यूज नहीं करेगी, वो पैसा कंज्यूमर वेलफेयर फंड के लिए चले जाएगा। आया समझ में बात? कहिए यस सर, आई समझ में बात। ओके, तो अब बात करते हैं अप्लीकेंट। समझ लो आपको रिफंड एलिजिबल हो रहा है, मतलब आपको डॉक्ट्रिन एप्लीकेबल नहीं हो रही है और आपने किसी को बर्डन पास ऑन नहीं किया हुआ है और नीचे दिए गए सिचुएशंस में आपको रिफंड एलिजिबल हो रहा है।
तो ऐसे केस में यहाँ पे ओके प्रोसेस क्या है? प्रोसेस है कि आपको ओके पहले तो एक फॉर्म फाइल करना पड़ता है, जो फॉर्म है R F D zero one. तो ये R F D zero one rule section याद नहीं रखने हैं आपको। R F D zero one ये रिफंड का फॉर्म होता है, वो रिफंड अप्लीकेशन होता है। ये अप्लीकेशन के साथ आपको तीन बातें याद रखनी है। ओके, इस अप्लीकेशन के साथ जो रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स कहे गए हैं वो रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स आपको अटैच करने हैं। ओके, ये रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स क्या होंगे जिसके बारे में हम आग बात, आगे बात करेंगे और छोटी बहुत अमेंडमेंट्स जो हुई है वो भी हम कवर करने की कोशिश करेंगे। <coughs> नॉर्मली ओके आपका रिफंड एप्लीकेशन जो है within two years from the relevant date. हाँ, तो रिलेवेंट डेट क्या होनी चाहिए वो भी हम देखेंगे, रिलेवेंट डेट क्या होनी चाहिए वो भी हम देखेंगे। तो two years from the relevant date होना चाहिए। Next, if ITC refund okay आपका reduce from the amount of e credit ledger, अगर आप आईटीसी रिफंड क्लेम करते हो, if ITC refund is claim, यहाँ लिख देना इज क्लेम, आपने एप्लीकेशन फाइल कर दिया तो <clears throat> उतना अमाउंट आपके आईटीसी से रिड्यूस हो जाता है। मतलब क्या, समझ लो आप एक्सपोर्ट कर रहे हो तो एक्सपोर्ट में आपको आईटीसी के रिफंड मिलते हैं रूल 89(4 के फॉर्मूला के हिसाब से, जो रेशियो में आपने एक्सपोर्ट किया उस रेशियो में आपको रिफंड मिलते हैं। तो अगर आपने आईटीसी के रिफंड क्लेम कर दिए अंडर रूल 89(4 में, तो अप्लाई करते ही आपके आईटीसी से उतना बैलेंस फ्रीज हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है। ओके, तो ये जैसे एप्लीकेशन फाइल करते हो, डॉक्यूमेंट्स अटैच करोगे, ये एप्लीकेशन आपका two years from the RD, RD मतलब लिख देना रिलेवेंट डेट से दो साल के अंदर चले जाना चाहिए। ओके, दो साल मैक्सिमम टाइम लिमिट है, उसके बाद आप रिफंड एप्लीकेशन नहीं फाइल कर सकते और आपका अमाउंट रिड्यूस हो जाएगा। चलिए, अब आपने रिफंड एप्लीकेशन फाइल कर दिया, इसके बाद क्या होता है? इसके बाद आपका रिफंड एप्लीकेशन कॉमन पोर्टल पे जैसे ही जाएगा आपका ओके एआरएन जनरेट होता है। एआरएन मतलब application reference number. Sir exam के हिसाब से यहाँ कुछ याद रखना है, यहाँ सिर्फ आपको दो दो पॉइंट याद रखना है कि आपको दो टू इयर्स में एप्लीकेशन फाइल करना पड़ता है। Okay, refund application normal time limit दी गई है। कुछ केसेस में थोड़ा बहुत चेंज है, मैं आगे आपको एक्सप्लेन करूंगा। जैसे कॉमन पोर्टल फिर आपका एप्लीकेशन जो है असाइन करता है ओके जुडिशनल ऑफिसर को, मे बी सेंट्रल ऑफिसर होगा, स्टेट ऑफिसर होगा, क्योंकि क्रॉस एम्पावरमेंट है। क्रॉस एम्पावरमेंट मतलब क्या है? तो क्रॉस एम्पावरमेंट मतलब क्या कि यहाँ पे आ, अगर केस सेंट्रल के पास जाती है तो फिर स्टेट को मानना पड़ेगा, या स्टेट के पास जाती है तो जो रिफंड ग्रांट किया वो सेंट्रल को मानना पड़ेगा। तो ये पोर्टल अलोकेट करता है रिफंड के अमाउंट को देख के कि सेंट्रल सीजीएसटी ऑफिसर के पास दे या एसजीएसटी ऑफिसर के पास दे। ये आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, ये थ्योरी पढ़ते वक्त ये चीजें आती है, पर लीव it, ये एग्जाम में नहीं पूछेंगे। चलो, अब ऑफिसर के पास आपका रिफंड क्लेम आ गया। अब ये ऑफिसर के पास रिफंड क्लेम आने के बाद क्या होता है? ओके, रिफंड क्लेम ऑफिसर के पास आने के बाद ऑफिसर आपका रिफंड क्लेम डॉक्यूमेंट्स वगैरह चेक करता है। अगर उसको कोई डेफिशिएंसी मिलती है या फिर रिफंड क्लियर है, अगर डेफिशिएंसी नहीं मिलती है तो डायरेक्ट आपको एक्नॉलेजमेंट दे देता है विद इन फिफ्टीन डेज कि आपका रिफंड एप्लीकेशन मिल गया। वो एक्नॉलेजमेंट में एक डेट स्पेसिफाई करता है, ये डेट मेरे लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है, date of complete application, date of receipt of complete application.
ये डेट आपके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट होती है कि उसको कंप्लीट एप्लीकेशन कब मिला। ओके, वो डेट वो एक्नॉलेजमेंट नोटिफाई करता है आर एफ डी जीरो टू में। इसलिए वो काम किया कि जिस दिन ये डेट होगी, डेट ऑफ कंप्लीट एप्लीकेशन, उस दिन से आपको ओके सिक्सटी डेज में ऑर्डर आ जाना चाहिए। आगे लिखा हुआ है तो वो ऑर्डर के बारे में हम आगे बात करेंगे। चलिए, अगर आपकी कोई डेफिशिएंसी मिली तो वो डेफिशिएंसी वो आर एफ डी जीरो थ्री में इन्फॉर्म कर देगा आपको। सर फॉर्म याद रखने पड़ेंगे क्या? अगर ये डायग्राम से याद हो जाते हैं तो क्या प्रॉब्लम है, नहीं होते हैं तो फिर ठीक है, पर याद हो जाते हैं तो अच्छी बात है। तो अब मैं बस इतना ही कहूँगा कि आपको यहाँ पे जस्ट मिनट जस्ट मिनट, हाँ, आपको अगर याद हो जाते हैं तो अच्छी बात है। तो ऐसे सिचुएशन में जहाँ तक है आपको डेफिशिएंसी मेमो देगा, फिर आपको हाँ फिर आपको फिर से आर एफ डी जीरो वन जो डेफिशिएंसी है वो करेक्ट करके फिर से R F D zero one file करना पड़ेगा। अगर आपका सब कंप्लीट हुआ तो फिर वो एक्नॉलेजमेंट देगा। तो यहाँ फिर डेट कौन सी होगी, तो date of completion, complete application, जब आपने फिर से फाइल किया और एप्लीकेशन कंप्लीट हुआ उस वो डेट आपको दी जाएगी। चलिए यहाँ तक तो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Okay, if acknowledgement is given application is accept, acknowledgement is given, आपको अगर ये एक्नॉलेजमेंट मिल जाती है मतलब आपका एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो गया। नाउ अब ये एप्लीकेशन एक्सेप्ट होते ही आपको एक provisional order of granting refund है। अब ये provisional order of granting refund क्या है, वैसे आगे तो हम पढ़ेंगे, लेकिन अभी थोड़े इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट समझ लो अगर आपको कुछ याद आता होगा तो। ये provisional order of granting refund ये है बेटा, ओके, कि यहाँ पे अगर आपका एक्सपोर्ट अंडर बॉन्ड होगा, मतलब आपने एक्सपोर्ट किया और एक्सपोर्ट अंडर बॉन्ड होगा, तो आपको आईटीसी के इनपुट और इनपुट सर्विस के रिफंड मिलते हैं रूल 89(4 के फॉर्मूला से। 89(4 का फॉर्मूला है कि एक्सपोर्ट टर्नओवर जो भी आपका जीरो रेट सप्लाई टर्नओवर होगा divided by adjusted total turnover into net ITC. तो इस फॉर्मूला से आपको क्या मिल जाता है, रिफंड मिल जाता है। गवर्नमेंट ये जो एक्सपोर्ट वाले होते हैं ना, ये गवर्नमेंट के दामाद होते हैं। मतलब ये हुआ कि अगर जीरो रेट सप्लाई का रिफंड है आईटीसी का, तो गवर्नमेंट एप्लीकेशन पे ही प्रोविजनल रिफंड दे देती है, ऑर्डर बाद में आते रहेगी, ऑर्डर बाद में आते रहेगी। तो ये प्रोविजनल रिफंड वो लगता है ZRS के केस में, जहां एक्सपोर्ट अंडर बॉन्ड होता है, बाकी सब में नहीं मिलता है। गवर्नमेंट आपका एप्लीकेशन एक्सेप्ट हुआ कि पहले दे, इसको दे भाई, ये मेरा लाडला है, ओके, तो it is available only in case of ITC refund of ZRS export under bond या LUT। यानी जब आईटीसी का रिफंड आप क्लेम करोगे अंडर ZRS और अंडर बॉन्ड और LUT है, तो वो केस में आपको रिफंड मिलेगा। Refund amount is 90% of total amount claim. तो गवर्नमेंट क्या कहती है, इन ये एक्सपोर्टर है भाई, इसको 90% का रिफंड दे दे, और 90% का रिफंड देके पहले इसको सेटल कर, 10% बाद में देखेंगे, ऑर्डर ऑर्डर बाद में देखेंगे, ये ओके प्यारा बंदा है, पहले 90% इसको देंगे। No provisional order where offense in offense is done in last five years and amount of tax evaded exceeds 2.5 crores. लेकिन ओके, लाडला है पर इतना लाडला नहीं कि बंदा ऑफेंस भी कर रहा है, ओके, इतना लाडला नहीं कि बंदा ऑफेंस भी कर रहा है, ओके, तो अगर लास्ट फाइव ईयर में उसने ऑफेंस किया होगा और उस ऑफेंस में ढाई करोड़ के ऊपर, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना।
और उस ऑफेंस में उसने ढाई करोड़ के ऊपर अमाउंट टैक्स इवेजन किया होगा, तो फिर ये लाडले को दो चप्पट, मतलब इसको प्रोविजनल वगैरह नहीं मिलेगा, इसके ऊपर विश्वास मत रखो, इसको ऑर्डर आने दो, ऑर्डर आने के बाद जितना इसका रिफंड बनता है उतना देना। प्रोविजनल मतलब हम उनको प्यार कर रहे हैं कि चल भाई तेरे पे प्यार आ रहा है, लाडला आ रहा है, और कि तू पहले ही तेरा ऑर्डर वॉर्डर होते रहेगा, तू पहले ही नाइन्टी परसेंट ले ले। And it will be granted within seven days of the application. मतलब जैसे आपका एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो गया वहां से सात दिन के अंदर आपको जो है ये एप्लीके ओके रिफंड ग्रांट हो जाता है। क्या बात है, क्या बात है। ओके, तो इस तरह से आपको रिफंड दे दिया जाता है। चलो अब एक्नॉलेज, ये तो प्रोविजनल आपको दे दिया गया और प्रोविजनल ऑर्डर जाती है। नॉर्मल प्रोसेस क्या है, अगर ZRS हम ना ले तो नॉर्मल प्रोसेस क्या है, प्रोसेसिंग होता है और प्रोसेसिंग के बाद आपको मिलती है क्या बेटा यहाँ पे ऑर्डर। ओके, प्रोसेसिंग के बाद आपको मिलती है ऑर्डर। ओके, अब ये ऑर्डर क्या होगा, ये ऑर्डर में अब यहाँ तो एप्लीकेशन एक्सेप्ट हुआ, सुनना, यहाँ तो एप्लीकेशन एक्सेप्ट हुआ, लेकिन इस ऑर्डर में दो बातें हो सकती है। ऑर्डर में आपका रिफंड सैंक्शन हो गया या आपका रिफंड रिजेक्ट हो गया। ओके, नहीं भाई आपका रिफंड नहीं मिलेगा आपको, हो सकता है doctrine of unjust enrichment prove नहीं कर पाए, हो सकता है आपने बर्डन पास ऑन कर दिया होगा, इसलिए जहां तक है ऑफिसर ने आपका रिफंड रिजेक्ट कर दिया। अगर रिजेक्ट कर दिया रिफंड आपका तो आपको शो कॉज नोटिस आती है, अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड दिया जाता है। Okay, rejection of refund order, okay rejection of refund, फिर पहले शो कॉज नोटिस दी जाती है, फिर रिजेक्शन ऑर्डर दे दी जाती है। अगर इस ऑर्डर के अगेंस्ट में आपको अपील फाइल करना है तो डेफिनेटली आप अपील फाइल कर सकते हो, और appeal by the aggrieved person, okay, appeal by the aggrieved person, तो इसमें आप अपील फाइल कर सकते हो। Appeal appellate authority, appellate tribunal, appellate court, इनके पास आप अपील फाइल कर सकते हो। अब देखो अगर आप इनके पास अपील फाइल कर रहे हो तो आ, समझ लो कोर्ट ने आपको रिफंड अलाउ कर दिया कि रोड कोर्ट ने कहा नहीं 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 भाई इन्होंने इनको रिफंड मिलना चाहिए, रिजेक्शन ऑर्डर गलत है। तो अगर कोर्ट ने रिफंड ऑर्डर किया तो फिर आपको इंटरेस्ट मिलता है nine percent per annum from the date of application, okay, till the date of date of application till the date of refund. यहाँ पे एक ध्यान रखना, नाइन परसेंट का आपको इंटरेस्ट मिलता है। अगर कोर्ट के ऑर्डर से आपको रिफंड मिल रहा है तो नाइन परसेंट का मिलता है, मतलब जो जिसका मतलब यहाँ पे आपका रिफंड रिजेक्ट हो गया था, आपने अपील फाइल किया, अपील में कोर्ट ने अलाउ कर दिया, कोर्ट ने अगर रिफंड अलाउ कर दिया तो आपको इंटरेस्ट नाइन परसेंट पर एनम से मिल जाएगा। चलो ये तो रिजेक्ट हुआ। अगर आपका रिफंड सैंक्शन हो गया, एक्सेप्ट कर लिया गया, तो फिर आपको रिफंड ऑर्डर आती है, मतलब ऑफिसर ऑर्डर इशू करता है कि इसको रिफंड दे दो। नाउ अगर ZRS होगा तो 90% रिफंड तो पहले ही दे चुके हैं, अब इस ऑर्डर पे सिर्फ 10% बचेगा। अगर ZRS नहीं होगा, जीरो रेट मतलब ZRS मतलब जीरो रेटेड सप्लाई, अगर ZRS नहीं होगा तो फिर फिर तो सारा ऑर्डर के बाद ही रिफंड मिलेगा। रिफंड ऑर्डर जो आती है RFD zero six में आती है, ओके, और ये ऑफिसर को इशू करना पड़ता है within sixty days from the date of receipt of complete application. आपको एग्जाम में 60 डेज ही याद रखना है, ओके, यानी जिस दिन कंप्लीट एप्लीकेशन फाइल हुआ, भाई साहब ये ओके, ये वाला पार्ट जिस दिन कंप्लीट एप्लीकेशन फाइल हुआ वहां से 60 डेज में ऑर्डर इशू करना ही पड़ता है, करना ही पड़ता है। हाँ, और सीबीआईसी कहता है कि भाई 60 डेज में मत रुको। ये सीबीआईसी का एडवाइस है कि हमारा ऑफिसर वो अपने ऑफिसर को एडवाइस देता है कि 45 डेज में ही दो। सर क्यों? ओके, रीजन आगे बताऊंगा, लेकिन बस इतना ही समझ लो कि आपको जो है ये ओके ऑफिसर को कंपलसरी है कि जिस दिन एप्लीकेशन कंप्लीट एक्सेप्ट हो गया वहां से 60 डेज में रिफंड ऑर्डर देना ही पड़ेगा, देना ही पड़ेगा। 45 डेज। और सीबीआईसी कहता है advisable in 45 days, minimum refund amount 1000 होना चाहिए। ओके, ये 1000 सीजीएसटी का, 1000 एसजीएसटी का, अगर इससे कम होगा तो रिफंड नहीं मिलेगा, ख्याल रहे। ओके, इससे कम होगा तो रिफंड नहीं मिलेगा, मिनिमम आपका 1000 का रिफंड का अमाउंट होना चाहिए। चलिए दोस्तों, यहाँ पे हमने ये देख लिया कि यस जस्ट मिनट, हाँ, ये तो हमने देखा कि रिफंड ऑर्डर आपकी जो है यहाँ 60 डेज में होनी चाहिए। उसके बाद में doctrine of unjust enrichment check होगी। डॉक्ट्रिन ऑफ अनजस्ट ऑर्डर देते वक्त ऑफिसर दो तीन बातों का ख्याल रखेगा। कौन सी दो तीन बातों का ख्याल रखेगा? कि वो इस बात का ख्याल रखेगा कि कहीं बर्डन तो पास ऑन नहीं हुआ है। अगर बर्डन पास ऑन हुआ होगा तो वो ऑर्डर जो देगा वो कहेगा कि पैसा ऑर्डर देगा और ऑर्डर में लिख के देगा कि पैसा कंज्यूमर वेलफेयर फंड को ट्रांसफर कर दो। ओके, ये पैसा कंज्यूमर वेलफेयर फंड को ट्रांसफर कर दो। ओके, या अगर बर्डन पास ऑन नहीं होगा तो वो बोलेगा कि चलो ये पैसा सामने वाले पार्टी को जिसने एप्लीकेशन दिया है रिफंड का उसको दे दो। अब डॉक्ट्रिन ऑफ अनजस्ट एनरिचमेंट क्या बोलता है? डॉक्ट्रिन ऑफ अनजस्ट एनरिचमेंट कहता है यहाँ पे कि refund to be granted to that person who borne the burden of tax. लेकिन तो कुछ केसेस में ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कभी-कभी पूछते हैं कि कौन-कौन सी ऐसी केसेस है जहां डॉक्ट्रिन अप्लीकेबल नहीं होती है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब आपको प्रूव करने की जरूरत ही नहीं है कि आपने बर्डन पास ऑन किया है या पैसा कंज्यूमर वेलफेयर फंड को ट्रांसफर नहीं होगा, आपने एप्लीकेशन दिया तो रिफंड आपको ही मिलेगा। एक है IGST paid on export without bond. Okay, अगर आपको याद होगा तो ठीक है, नहीं तो हम आगे डिस्कस करेंगे। अगर आप एक्सपोर्ट करते हो और एक्सपोर्ट करते हो विदाउट बॉन्ड, मतलब आईजीएसटी पेमेंट, आपको दो ऑप्शन मिलते हैं एक्सपोर्ट पे। एक तो आप जो है आईजीएसटी पे करो और बाद में रिफंड क्लेम करो, बॉन्ड एग्जीक्यूट करने की जरूरत नहीं है। या दूसरा जो है यहाँ पे आपको ऑप्शन क्या मिलता है, तो दूसरा ऑप्शन आपको मिलता है कि आप जो है जीरो रेटेड सप्लाई करो। आई रिपीट, आप जीरो रेटेड सप्लाई करो, ओके, और बॉन्ड दो। तो अगर आईजीएसटी का रिफंड है जो आपने पे किया, ओके, और आपने बॉन्ड एग्जीक्यूट नहीं किया, जिसके बारे में हम बात करेंगे, अगर थोड़ा बहुत कंफ्यूजन होगा तो डोंट वरी, तो वो आईजीएसटी का रिफंड आपको डायरेक्ट मिलता है, उसके लिए डॉक्ट्रिन प्रूव करने की जरूरत नहीं है। दूसरा excess ITC in case of ZRS, rule 89(4 के फॉर्मूले के हिसाब से आपको इनपुट और इनपुट सर्विस का आईटीसी मिलता है अगर आपने एक्सपोर्ट किया under bond without payment of tax. Under bond without payment of tax तो आपको इनपुट और इनपुट सर्विस का रिफंड मिलता है, वो भी आपको डायरेक्ट मिलता है, जिसमें ऑफिसर आपको सवाल नहीं पूछेगा कि आपने बर्डन पास ऑन किया कि नहीं किया।
Refund of e cash ledger, भाई ई कैश लेजर में मेरा ही पैसा है, अगर ई कैश लेजर में मेरा ही पैसा है तो भाई इसका रिफंड जो डायरेक्ट मुझे मिलना चाहिए, ये तो पैसा मैंने डिपॉजिट किया था। उसके बाद में refund of tax on issue of refund voucher. Okay, अगर रिफंड वाउचर का कॉन्सेप्ट आपको पता होगा तो रिफंड वाउचर मतलब मुझे एडवांस मिला, एडवांस पे मैंने रिसीव वाउचर दिया, लेकिन मैंने सप्लाई नहीं किया एंड उसका इनवॉइस नहीं दिया। दो चीजें होनी चाहिए, मैंने सप्लाई भी नहीं किया और उसका इनवॉइस नहीं दिया, यानी कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया। तो मैं रिफंड वाउचर देता हूँ और इस रिफंड वाउचर में सुनिएगा, मैं रिफंड वाउचर देता हूँ और इस रिफंड वाउचर में जो है या जहां तक देखा जाए ओके मैंने अगर कस्टमर को पैसा वापस कर दिया तो मुझे जो भी GST एडवांस पे मैंने गवर्नमेंट को दिया होगा उसका मुझे रिफंड मिल जाता है। इनवॉइस चैप्टर में रिफंड चैप्टर में रिफंड वाउचर मैंने एक्सप्लेन किया है। तो वो रिफंड जो रिफंड वाउचर के बेस पर मिलता है वो भी डायरेक्ट मिलता है, क्योंकि मेरी जेब से पैसा किया, मैंने कस्टमर को पूरा वापस कर दिया, तो वहां डॉक्ट्रिन अप्लाई नहीं होगी। Payment of tax under wrong head, wrong head मतलब क्या कि आपने टैक्स आईजीएसटी में देना चाहिए था, उसके जगह आपने सीजीएसटी और एसजीएसटी में टैक्स दे दिया। तो अगर आपने टैक्स गलती से रॉन्ग हेड में दिया तो एक आपको बाद में सही हेड में टैक्स देना पड़ता है और रॉन्ग हेड वाला आपको रिफंड मिल जाता है। Next, refund if burden is not shifted. हाँ, ये बात को समझो, अगर आपने ओके किसी पे बर्डन शिफ्ट नहीं किया, आपने बेयर किया है, तो वो भी डायरेक्ट रिफंड मिल जाता है। कुछ notified cases by the government and refund claim by unregistered person. हाँ, refund claim by unregistered person मतलब क्या? ओके, अभी एक कुछ क्लैरिफिकेशंस आई है, एक अमेंडमेंट हुई है, और अगर आपने अमेंडमेंट चैप्टर देखा होगा तो अमेंडमेंट यहाँ पे ये हुई है कि कुछ केसेस में यहाँ पे अनरजिस्टर्ड पर्सन, सुनिएगा, कुछ केसेस में यहाँ पे अनरजिस्टर्ड पर्सन को भी रिफंड अलाउ किए गए हैं। कौन से केसेस में अलाउ किए हम आगे बाद में देखेंगे। चलिए, तो ये तो हमने देखा ओके डॉक्ट्रिन अप्लीकेबल कब होगी, क्या होगी। ओके, तो ये केसेस होगा। अगर आपको सवाल पूछा कि कौन सी केसेस है जहां डॉक्ट्रिन अप्लीकेबल नहीं होगी, तो फटाफट ये पॉइंट्स लिख लेना और मार्क्स ले लेना। ओके, तो और यहाँ पे refund is available on self declaration, ये वाला पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। मतलब क्या? मतलब जहां डॉक्ट्रिन अप्लीकेबल नहीं होती है वहां पे रिफंड जस्ट आप सेल्फ डिक्लेरेशन दे दो, सेल्फ डिक्लेरेशन पे ही रिफंड मिल जाता है। यहाँ पे यहाँ पे सीए सीएमए का सर्टिफिकेट देने की कोई जरूरत नहीं है। क्योंकि क्यों? क्योंकि ये डायरेक्ट रिफंड है, डॉक्ट्रिन अप्लीकेबल नहीं है। अगर इसके अलावा बाकी कोई केसेस होगी रिफंड की, ओके, जैसे आपने एक्सेस टैक्स दे दिया होगा उसकी केस होगी, या कोई भी अदर केसेस होगी, प्रोविजनल असेसमेंट किया फिर फाइनल असेसमेंट किया, अब तो वहां प्रूव करना पड़ता है कि बर्डन पास ऑन नहीं हुआ है। तो ओके, तो ऐसे सिचुएशन में doctrine applicable and amount to be credited to consumer welfare fund, मतलब क्या टू बी बोला है, तो ऐसे सिचुएशन में वहां डॉक्ट्रिन अप्लीकेबल हो जाती है। और वहां पे जब रिफंड ऑर्डर आती है तो रिफंड ऑर्डर देते वक्त ओके ये माना जाता है कि ये तो कंज्यूमर वेलफेयर फंड को जाएगा, पर अगर आप प्रूव कर देते हो कि आपने बर्डन पास ऑन नहीं किया तो फिर पैसा आपके अकाउंट में आएगा। हाँ, अब आपको प्रूव करना पड़ता है कि आपने बर्डन पास ऑन नहीं किया, तो इसके लिए आपको डिक्लेरेशन देना पड़ता है। Amount of refund is two lakhs और लेस, तो फिर आपको सेल्फ डिक्लेरेशन पे ही कि भाई मैंने बर्डन पास ऑन नहीं किया, सेल्फ डिक्लेरेशन दे दो तो आपको रिफंड मिल जाएगा। लेकिन अगर आपका अमाउंट दो लाख से ज्यादा है तो ऐसे केस में सीए सीएमए का यहाँ पे सर्टिफिकेट लिया जाएगा और उसके बेस पर रिफंड दिया जाएगा। आया कि नहीं आया समझ में? बोलो। यस सर, बहुत अच्छे से समझ में आया है। उसके बाद में refund is payable after adjustment of dues. हाँ, अब देखो रिफंड ऑर्डर आ गई और रिफंड ऑर्डर आ गई कि इस बंदे का 20 लाख का रिफंड होता है, ओके, इस बंदे का सी GST का 10 लाख का रिफंड और एस GST का 10 लाख का रिफंड, रिफंड ऑर्डर यहाँ आ गई, ठीक है, 60 डेज में मिल गई, डॉक्ट्रिन अप्लीकेबल नहीं होगी, रिफंड मुझे ही मिलेगा। ओके, उसके बाद में जहां तक है, हाँ, एक एक कॉन्सेप्ट है withholding of refund order. Withholding मतलब क्या? Order giving rise a refund is subject a matter of appeal or further proceeding or other proceeding are pending. Commissioner may withhold the refund. Refund is likely to adversely affect the revenue. And for wrong withholding a refund, applicant is entitled to 6%. मतलब क्या? ओके, यहाँ पे अगर वो ऑर्डर सब्जेक्ट टू अपील होगी, थोड़ा इसके बारे में और आगे हम पढ़ेंगे, थोड़ा इसके बारे में नोट्स भी अच्छे से पढ़ लेना, शॉर्ट नोट आ सकते हैं विथहोल्डिंग ऑफ रिफंड ऑर्डर, तो ये आपके रेगुलर मटेरियल से अच्छे से पढ़ लेना, रेगुलर मैट से अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। विथहोल्डिंग ऑफ, मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। अगर कोई ऑर्डर आई है रिफंड ऑर्डर और वो सब्जेक्ट टू अपील होगी, या ओके कमिश्नर को ऐसा लगता है सब्जेक्ट टू अपील होगी, या कमिश्नर को ऐसा लगता है कि अगर रिफंड ग्रांट कर दिया तो वो रेवेन्यू को अफेक्ट कर देगा, इमीडिएट ग्रांट कर दिया तो रेवेन्यू को अफेक्ट कर देगा, तो ऐसे केस में आपका रिफंड विथहेल्ड हो सकता है। अगर विथहेल्ड हो गया तो आपको इंटरेस्ट मिलेगा, सिक्स परसेंट पर एनम से इंटरेस्ट दिया जाएगा। तो या सब्जेक्ट टू अपील होगी, या फिर कमिश्नर को ऐसा लगता है कि रिफंड ग्रांट करना एडवर्सली अफेक्ट होगा तो वो विथहेल्ड कर सकता है। चलिए, अब ये रिफंड ऑर्डर आ गया, आपको 10 लाख 10 लाख का रिफंड मिलने वाला है। तो अब देखो क्या होता है, ऑर्डर आने के बाद आपके अगर कोई पुराने ड्यूज हो गए, ओके, सेक्शन 79 की रिकवरी होगी या सेक्शन 42 में ओल्ड टैक्सेस हो गए, एक्साइज वैट पुराने, ओके, तो ऐसे केस में पुरानी कोई रिकवरी आपके अगेंस्ट में होगी सेक्शन 79 की, तो आपके रिफंड के अमाउंट से डिडक्ट हो जाता है। समझ लो आपको 20 लाख का रिफंड है और पुराना कोई रिकवरी बाकी है, तो पुराना रिकवरी 5 लाख का बाकी है, तो लेस 5 लाख, मतलब आपका अब रिफंड बचा 15 लाख, मतलब ओके आपका पहले रिफंड पुरानी रिकवरी में से, सॉरी आपके रिफंड में से पुरानी रिकवरी काट ली जाती है। अब वो काट करने, वो यहाँ पे डिडक्ट करने के बाद, वो यहाँ पे रिड्यूस करने के बाद फिर क्या होता है, ऑफिसर पेमेंट ऑर्डर देता है। Sir what is the difference between refund order and payment order? Refund order का मतलब रिफंड सैंक्शन हुआ, अब पेमेंट ऑर्डर मतलब उसके अकाउंट में पे कर दो। इन दोनों में ये वाला डिफरेंस होता है, इतना रिफंड सैंक्शन हुआ, इतना रिफंड सैंक्शन हुआ, ड्यूज डिडक्ट हो गए और नेट इतना पे करना है, तो पेमेंट ऑर्डर होता है। ओके, तो ये दोनों ऑर्डर देनी पड़ती है, रिफंड ऑर्डर भी देनी पड़ती है और पेमेंट ऑर्डर भी देनी पड़ती है। तो ये पेमेंट ऑर्डर दो केस में आती है। अगर प्रोविजनल रिफंड 90, यहाँ पे 90% ग्रांट हो रहा है विद इन 7 डेज, तो immediate provisionally payment order officer सीधा सीधा 90% का पेमेंट ऑर्डर दे देता है और 10% का इस ऑर्डर आने के बाद देता है। और अगर वो ZRS नहीं होगा तो पहले सैंक्शन ऑर्डर आती है। सॉरी बेटा।
सॉरी, पहले सैंक्शन ऑर्डर आती है और सैंक्शन ऑर्डर के बाद जो है आपका यहाँ पे पेमेंट ऑर्डर आता है कि भाई इस बंदे को आप पे कर दो। ये पेमेंट ऑर्डर जो CGST ऑफिसर है या SGST ऑफिसर है वो अपलोड करता है पब्लिक फाइनेंस मैनेजमेंट सिस्टम पे, PFMS। तो PFMS पे, पब्लिक फाइनेंस मैनेजमेंट सिस्टम पे अपलोड करता है। ओके, ये जो होता है ये एक ऐसा सिस्टम होता है कि जो गवर्नमेंट का सिस्टम है, यानी गवर्नमेंट के पेमेंट जो है इसी सिस्टम में से जाएंगे। अब देखो क्या होता है, रिवैलिडेशन ऑफ ऑफर, ये पढ़ते वक्त कहीं तो भी आएगा। <clears throat> रिवैलिडेशन ऑफ ऑर्डर मतलब पेमेंट ऑर्डर, जो पेमेंट ऑर्डर दी गई उसका रिवैलिडेशन। अब ऑफिसर ने पेमेंट ऑर्डर कर दी जनवरी में कि भाई पेमेंट कर दो, गवर्नमेंट को भेज दिया, PMS port PFMS portal पे भेज दिया। अगर सेम फाइनेंशियल ईयर में ऑफिसर ने मतलब गवर्नमेंट ने डिसबर्स कर दिया, तो अगर जनवरी में ऑर्डर दिया और मार्च के पहले गवर्नमेंट ने डिसबर्स कर दिया रिफंड, तो ठीक है, फिर रिवैलिडेशन करने की जरूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पे अगर जनवरी में गवर्नमेंट का पेमेंट, ऑफिसर का पेमेंट ऑर्डर आ गया पर गवर्नमेंट के अकाउंट से डिसबर्स नहीं हुआ, तो फिर से यहाँ पे RFD 5 रिवैलिडेट करना पड़ता है, यानी RFD 06 तो नहीं करना पड़ता, वो तो सैंक्शन ऑर्डर है, पर फिर से यानी मार्च होने के बाद वापस से RFD 05 फिर से बनाना पड़ता है और गवर्नमेंट को भेजना पड़ता है P F P F M S portal पे और उसको रिवैलिडेट करना पड़ता है, ईयर बदल जाए तो। चलिए फिर आपका बैंक अकाउंट वेरीफाई करता है PFMS portal और आपके बैंक अकाउंट में डिसबर्स हो जाता है। अब लॉ क्या कहता है, ये refund not paid within 60 days of application, यानी जिस दिन एप्लीकेशन दिया गया वहां से, यानी ये जो जिस दिन एप्लीकेशन एक्सेप्ट हुआ वहां से 60 डेज में रिफंड नहीं दिया गया, यानी रिफंड का सैंक्शन ऑर्डर नहीं, रिफंड चले जाना चाहिए, चले जाना चाहिए, तो वो केस में 6% पर एनम का इंटरेस्ट लगेगा 61st day till the date of payment of refund. तो वो सिचुएशन में यहाँ पे जो है ओके 61st डे से इंटरेस्ट लगना चालू हो जाएगा, ठीक है, 61 डे से इंटरेस्ट लगना चालू हो जाएगा और इस तरह से रिफंड आपके अकाउंट में आ जाएगा। इसलिए तो यहाँ पे CBIC एडवाइस करता है कि भाई 60 डेज में अगर ऑर्डर दोगे तो वहाँ पे या 60 डेज 60th डे को ऑर्डर आएगी तो फिर अननेसेसरी गवर्नमेंट को 6% पर एनम का इंटरेस्ट लग जाता है। अगर यहाँ पे 60 डेज के अंदर रिफंड चले जाता है, 60 डेज के अंदर रिफंड चले जाता है किसको, कि गवर्नमेंट को, तो फिर इंटरेस्ट देने की जरूरत नहीं है। इसलिए तो ये एडवाइस किया है कि भाई ऑर्डर 45 डेज में निकालो सो दैट 15 दिन डिसबर्समेंट के लिए मिल जाए और गवर्नमेंट का इसमें इंटरेस्ट का लॉस ना हो। ओके, तो व्हाट एवर इट में भी आपको ये फोकस करना है कि इंटरेस्ट कब लगता है। तो अगर यहाँ पे इंटरेस्ट जो है 60 डेज में, सुनिएगा, इंटरेस्ट जो है यहाँ पे 60 डेज में फ्रॉम एप्लीकेशन पे नहीं किया तो 6% पर एनम का गवर्नमेंट आपको इंटरेस्ट देगी, ठीक है। तो ये जो है हमने चार्ट यहाँ पे देखा और ये चार्ट था रिगार्डिंग टू रिफंड। एक फ्लो आपको समझ में आया होगा, मजा आया क्या? मजा हो गया तो अब मुझे कैसे पता चलेगा? ओके, तो चलो यहाँ पे लाइक करो, ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
चलिए अब आते हैं बेटा यहाँ पे नीचे <clears throat> रिफंड की केसेस, स्टेप बाय स्टेप एक एक केस रिफंड के देखते हैं। Are you ready? तो पहला export of zero rated supply या डीम एक्सपोर्ट और मर्चेंट एक्सपोर्ट और एसईजेड। तो एक्सपोर्ट से रिलेटेड अलग अलग रिफंड, जैसे जीरो रेट सप्लाई के, डीम एक्सपोर्ट के, मर्चेंट एक्सपोर्टर के और एसईजेड के। पहला देखते हैं एक्सपोर्ट अंडर विदाउट बॉन्ड। पहला देखते हैं एक्सपोर्ट विदाउट बॉन्ड और एलयूटी, जिसमें सप्लाई ऑफ गुड्स और सप्लाई ऑफ सर्विसेज। तो ये थोड़ा मैं आपको समझा देता हूँ। समझ लो ओके, आप एक्सपोर्टर हो और आप एक्सपोर्ट कर रहे हो, आपने इनपुट खरीदा, इनपुट सर्विस खरीदा और कैपिटल गुड्स खरीदा। ये डायग्राम बहुत अच्छे से समझ लो। और नाउ इनपुट और इनपुट सर्विसेज पे आपका आईटीसी सिक्स लैक्स है और कैपिटल गुड्स पे आपका जो आईटीसी है वो टू लैक्स है, ठीक है। तो ये आईटीसी आपका यहाँ पे इनपुट इनपुट सर्विस का सिक्स प्लस ये टू, एट लैक्स का आपका आईटीसी है। जब आप कोई गुड्स या सर्विस एक्सपोर्ट करते हो, समझ लो आप एक्सपोर्ट कर रहे हो, एक्सपोर्ट इनवॉइस बना रहे हो, गुड्स का एक्सपोर्ट हो रहा है या सर्विस का एक्सपोर्ट हो रहा है, value of value of supply hundred lakhs से समझ लो, आईजीएसटी ट्वेल्व लैक्स उसके ऊपर लगा हुआ है, आप एक्सपोर्ट इनवॉइस बना रहे हो। गवर्नमेंट ने सेक्शन सिक्सटीन, अगर आपको याद होगा तो सेक्शन सिक्सटीन ऑफ आईजीएसटी एक्ट, तो सेक्शन सिक्सटीन ऑफ आईजीएसटी एक्ट में यहाँ पे गवर्नमेंट ने आपको दो ऑप्शन दिए है आउटवर्ड सप्लाई पे जीरो रेट के, और दो ऑप्शन क्या दिए हैं। ओके, पहला ऑप्शन है कि जो वो अभी प्रमोट कर रहे हैं वो ऑप्शन ये है कि एक्सपोर्ट अंडर बॉन्ड और एलयूटी, मतलब सॉरी हाँ, आप जो ये एक्सपोर्ट करोगे बॉन्ड एग्जीक्यूट कर लो और या लेटर ऑफ अंडरटेकिंग एग्जीक्यूट कर लो और एक्सपोर्ट कर दो, आपको टैक्स देने की जरूरत नहीं है। तो एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स और सर्विस विदाउट टैक्स, जहां आप बॉन्ड एग्जीक्यूट कर लोगे, जहां आप बॉन्ड एग्जीक्यूट कर लोगे, इसके बारे में और आगे पढ़ेंगे। तो ये बॉन्ड क्यों एग्जीक्यूट करना पड़ता है? क्योंकि आप टैक्स दे नहीं रहे हो, आईजीएसटी दे नहीं रहे हो, तो ऐसे सिचुएशन में गवर्नमेंट को बॉन्ड देना पड़ता है कि हाँ मैं एक्सपोर्ट करूंगा, एक्सपोर्ट करने में कोई गलती नहीं करूंगा, या लेटर ऑफ अंडरटेकिंग आपको देना पड़ता है। बॉन्ड या लेटर ऑफ अंडरटेकिंग कहाँ का देना पड़ता है, उसका गवर्नमेंट का नोटिफिकेशन है। नाउ तो अब ऐसे केस में आपने बॉन्ड दे दिया और बिना GST का एक्सपोर्ट कर दिया। अगर आप ऑप्शन वन में एक्सपोर्ट करते हो तो फिर आपको रिफंड मिलते हैं आईटीसी के, और ये आईटीसी के रिफंड मिलते हैं आपको, ये आईटीसी के रिफंड मिलते हैं आपको रूल एटी नाइन फोर में। ओके, ये आईटीसी के रिफंड मिलते हैं रूल एटी नाइन फोर में, लेकिन वो एटी नाइन रूल फोर जो मैं एक फॉर्मूला पढ़ाऊंगा जिसके ऊपर इंस्टीट्यूट क्वेश्चन पूछती है, ओके, तो एटी नाइन फोर में जो रिफंड मिलते हैं वो सिर्फ इनपुट और इनपुट सर्विस के आईटीसी के ही मिलते हैं, कैपिटल गुड्स के उसमें ओके रिफंड नहीं मिलते, क्रेडिट मिलते हैं पर रिफंड नहीं मिलेंगे। थोड़ा डिस्कशन हम बाद में करेंगे। ये तो हुआ अगर आपने अंडर बॉन्ड एक्सपोर्ट किया या लेटर ऑफ अंडरटेकिंग में एक्सपोर्ट किया।
और ऑप्शन टू है, और ऑप्शन टू है विदाउट बॉन्ड और एलयूटी। ठीक है, आप बॉन्ड एग्जीक्यूट मत करो, नहीं करना चाहते हो कोई बॉन्ड एग्जीक्यूट नहीं, तो फिर जो आईजीएसटी है बारह लाख का वो पे करो। अब ये जो ऑप्शन टू है इस बार की अमेंडमेंट है, और इस बार की अमेंडमेंट क्या है कि ऑप्शन टू अब सबको नहीं मिलेगा, पहले सबको मिलता था पर अब सबको नहीं मिलेगा। Okay, government notified notified goods, notified goods और क्लास ऑफ पर्सन, गवर्नमेंट कोई गुड्स नोटिफाई करेगी या पर्सन नोटिफाई करेगी तो उस नोटिफाइड गुड्स या क्लास ऑफ पर्सन के केस में ही आपको ऑप्शन टू मिलेगा। ओके, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट इस बार आई है। अगर आपने अमेंडमेंट लेक्चर देखा होगा तो मैंने आपको ये पढ़ाया हुआ है सेक्शन सिक्सटीन में कि नोटिफाइड गुड्स और सर्विस के केस, नोटिफाइड गुड्स या सर्विसेज के केस में ही आपको ऑप्शन मिलेगा या क्लास ऑफ पर्सन। और इसकी नोटिफाइड लिस्ट जो है रिफंड चैप्टर के अमेंडमेंट में मैंने दी थी आखिरी पेज पे कि कौन कौन से गुड्स नोटिफाई किए अमेंडमेंट के शीट में। अगर आपको देखना है तो आप देख सकते हो। अभी तो इतना ही याद रखो कि दूसरा ऑप्शन जो है कि चलो ठीक है, आपको बॉन्ड एग्जीक्यूट नहीं करना है, लेटर ऑफ अंडरटेकिंग एग्जीक्यूट नहीं करना है, और आपको आपका गुड्स या सर्विस गवर्नमेंट के नोटिफाइड गुड्स सर्विस में आ रहा है या नोटिफाइड क्लास ऑफ पर्सन केस में आ रहा है, तो ऑप्शन टू अब आप ले सकते हो। अब ऑप्शन टू में आप क्या ले सकते हो कि चलो ओके, जो आईजीएसटी पहले तो गवर्नमेंट को पे कर दो, ये आईजीएसटी कैसे पे करोगे आप गवर्नमेंट को, तो आपका आईजीएसटी है ट्वेल्व लैक्स लेस आईटीसी। आईटीसी इसमें आप तीनों का ले सकते हो, input, input service, capital goods, क्योंकि आईटीसी लेना नथिंग बट पेमेंट ही है, तो आप पूरा आठ लाख का आईटीसी ले लो और बचा हुआ चार लाख गवर्नमेंट को पे कर दो। पहले पे कर दो, फिर एक्सपोर्ट के सारे क्लियरेंस होने के बाद, एक्सपोर्ट के सारे क्लियरेंस होने के बाद आपका जो टोटल टैक्स है वो टोटल टैक्स रिफंड मिल जाता है। ध्यान सुनना, आपका जो टोटल टैक्स है वो रिफंड मिल जाता है। ओके, यानी दिया आपने चार ही आईटीसी लेने के बाद, लेकिन अगर मैं उल्टे अप्रोच से जाऊं तो आपने चार कैश में दिया और आठ आईटीसी, ऐसे टोटल बारह का रिफंड गवर्नमेंट आपको दे देती है। पर गवर्नमेंट आईटीसी का रिफंड नहीं बोलती उसको, गवर्नमेंट कहती है कि आईजीएसटी का रिफंड आपको दे दिया हमने बारह लाख का, आपका आईजीएसटी बारह था, आपने आईटीसी के थ्रू और कैश के थ्रू इतना दिया, हम आप आपको वापस दे देंगे सारी रूल नाइंटी सिक्स की प्रोसीजर फॉलो होने के बाद। हाँ, इसके लिए ऑप्शन टू के लिए रूल नाइंटी सिक्स की प्रोसीजर है। ओके, और ये जो है इस प्रोसीजर फॉलो करना पड़ता है, और ये प्रोसीजर, ये सॉरी प्रोसीजर टू फॉलो करना पड़ता है इसके लिए। तो अगर इसके लिए आप प्रोसीजर टू फॉलो करते हो, देखो अभी तो भी ध्यान समझ लो, हो सकता है कि रेगुलर क्लास जब आपने किया हो तो ये थ्योरी लगी हो, पर लेकिन अब देखो मैं बहुत अच्छे से पॉइंट वाइज मैनर में आपको समझा रहा हूँ, तब भी बहुत अच्छा समझाया था, लेकिन वो कैसा होता है कि आपको प्रेशर बहुत होता है, ऑफिस होता है, ये होता है, वो होता है, तो फटाफट आप स्पीड में भी लेक्चर खत्म कर देते हो, लेकिन डोंट वरी। ओके, जहां तक देखा जाए तो मैं आपको इतना ही कहना चाहूंगा कि अभी तो भी इसको बहुत अच्छे से स्टेप बाय स्टेप समझ लो। तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए तो ऑप्शन टू के लिए ये प्रोसीजर लगती है। तो this procedure two is applicable, is applicable.
to option two. आपका ऑप्शन टू होगा तो ये प्रोसीजर टू अप्लीकेबल की जाएगी, ठीक है। अब देखो यहाँ पे <clears throat> और ऑप्शन वन होगा तो ऊपर वाली प्रोसीजर होती है, जो हमने ऊपर वाला देखा ना रिफंड एप्लीकेशन एक्सेट्रा, वो वाली प्रोसीजर होती है। और ऑप्शन टू में आईजीएसटी पेमेंट वाला होगा तो ये अप्लीकेबल होता है। चलो प्रोसीजर स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। अब ऑप्शन वन में, ऑप्शन वन में अगर आपने एक्सपोर्ट किया अंडर बॉन्ड, सुनिएगा, आपने एक्सपोर्ट किया अंडर बॉन्ड या एलयूटी, मतलब आप टैक्स नहीं दे रहे हो, आप टैक्स नहीं दे रहे हो, बॉन्ड एग्जीक्यूट कर रहे हो, तो रूल 96 ए लगता है। ओके, ये आपके नोट्स में मैंने आखिरी आखिरी में दिया होगा या इन बिटवीन दिया होगा। ओके, तो अगर आप रिसेंट नोट्स आपके पास होगी तो आखिरी आखिरी में होगा। ओके, अगर पुरानी नोट्स आपके पास होगी तो मैंने स्टार्टिंग में ये प्रोसीजर आपको दी है, रूल 96 ए आप सर्च कर लेना। अब ये रूल 96 ए जो है, ओके, ये कब लगता है? जब आप एक्सपोर्ट कर रहे हो अंडर बॉन्ड या एलयूटी। चलो अब ये प्रोसीजर क्या कहती है कि अगर आपने बॉन्ड एग्जीक्यूट किया है तो RP shall furnish a bond और LUT in prescribe form, okay, binding to pay tax और इंटरेस्ट 18% पर एनम। ओके भाई वो बॉन्ड क्यों, अगर कोई रीजन की वजह से एक्सपोर्ट नहीं हो पाया तो हमने तो टैक्स दिया ही नहीं है, तो वो बॉन्ड देता है कि मैं टैक्स दूंगा along with interest. Situation within if goods are not exported out of India, मतलब आपने अगर समझ लो एक्सपोर्ट नहीं किया, गुड्स तो निकल गया था, ट्रक से गुड्स निकल गया था, पर समझ लो आपने एक्सपोर्ट नहीं किया, ओके, और ये एक्सपोर्ट नहीं किया विद इन थ्री मंथ्स और extension period from the date of invoice of export, मतलब ट्रक निकल गया, वहां से गवर्नमेंट ने इनफ टाइम दिया है कि तीन महीने के अंदर पोर्ट पे पहुंच जाए, क्लियरेंस फॉर्मेलिटी कंप्लीट कर ले, एक्सपोर्ट हो जाए, तो तीन महीने या एक्सटेंडेड पीरियड में एक्सपोर्ट नहीं हुआ। अगर तीन महीने के अंदर या एक्सटेंडेड पीरियड में एक्सपोर्ट नहीं हुआ तो इमीडिएट उसको टैक्स देना पड़ेगा along with interest, interest 18% per annum से लगेगा और 15 days after expiry of three months, यानी ये थ्री मंथ्स और एक्सटेंडेड पीरियड जब भी एक्सपायर हो गए वहां के 15 दिन के अंदर अंदर उनको टैक्स और इंटरेस्ट देना पड़ेगा अगर वो एक्सपोर्ट नहीं कर पाए। फेलियर टू एक्सपोर्ट, यहां लिख देना फेलियर टू एक्सपोर्ट। अगर सप्लाई ऑफ सर्विस होगा, ये तो हमने गुड्स देखा, अगर सप्लाई ऑफ सर्विस होगा और सर्विस आपने अंडर बॉन्ड एक्सपोर्ट की होगी जिसका आपने टैक्स नहीं दिया, ओके, जो भी आपका एक्सपोर्ट वैल्यू होगी उसका टैक्स नहीं दिया क्योंकि आपने बॉन्ड दिया, आपको अलाउड है, जीरो रेट अलाउड है, आपको जीरो करके मिल गया, तो अगर आपने टैक्स नहीं दिया तो payment of service not received in convertible foreign exchange और रुपीज परमिटेड बाय आरबीआई। अगर आपको पैसा, देखो सर्विस के केस में तो फिजिकली दिखता ही नहीं है, तो वहां पे मेन कंडीशन होती है कि पैसा कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज में आना चाहिए, क्योंकि एक्सपोर्ट सर्विस की वन ऑफ द कंडीशन यही है कि सर्विस एक्सपोर्ट सर्विस तभी बोली जाएगी जब पैसा कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज में आएगा। तो वो कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज में within one year from the date of invoice of export, यानी ये जो आपने एक्सपोर्ट इनवॉइस बनाया सर्विस का बनाया होगा, तो यहाँ से एक साल के अंदर पैसा कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज में आना चाहिए या रुपीज में ए परमिटेड बाय आरबीआई। और एक साल के अंदर वो पैसा नहीं आता है। <clears throat> नहीं आता है तो जैसे ही वो आपका एक साल खत्म हो जाएगा वहां से पंद्रह दिन के अंदर आपको अपने जेब से टैक्स और इंटरेस्ट निकाल के दे देना पड़ेगा। चलिए, तो ये कंडीशन ध्यान रखना अगर अंडर बॉन्ड, अंडर बॉन्ड होगा, ओके, या एलयूटी होगा। उसके बाद में transmission of export invoice to the custom portal. ख्याल रहे कि जो भी आपका एक्सपोर्ट इनवॉइस बना था, ओके, ये एक्सपोर्ट इनवॉइस आपको GST R वन में अपडेट करना पड़ेगा और आपके GST R वन से कस्टम पोर्टल के पास जाएगा। ओके, तो ये ट्रांसमिट होगा। Invoice contained in GST R1 shall be transmitted electronically by custom portal and to custom portal and received a confirmation that relevant goods have been exported. Custom portal को जाएगा और कस्टम पोर्टल फिर GST पोर्टल को अपडेट कर देगा कि हाँ ओके गुड्स लोड हो गया, प्रॉपर चेकिंग होगी और एक्सपोर्ट हो गया। ओके, ये कस्टम पोर्टल GST पोर्टल को अपडेट कर देता है। उसके बाद में रिकवरी ऑफ बॉन्ड और LUT withdrawn if goods are not exported within specified time, मतलब अगर गुड्स है तीन साल के अंदर एक्सपोर्ट नहीं किया गया, okay, and registered person fails to pay specified amount, the export export as allowed under bond or LUT shall be withdrawn and said amount shall be recovered, okay, by recovery procedure under section 79. मतलब क्या? मतलब आपने within time period goods export नहीं किया और आपने पैसा भी नहीं दिया, क्योंकि पंद्रह दिन के अंदर पैसा देना पड़ता है विद इंटरेस्ट, और वो भी नहीं दिया, तो गवर्नमेंट आपके अगेंस्ट में सेक्शन 79 की रिकवरी करेगा। तो सेक्शन 79 डिमांड और रिकवरी चैप्टर में है, तो उसके अंडर आपके अगेंस्ट में रिकवरी करेगा। Restoration of bond or LUT, export as withdrawn shall be restored immediately when RP may pay is the amount due. लेकिन अगर ड्यू अमाउंट आपने दे दिया तो फिर आपका बॉन्ड फिर से रिस्टोर हो जाएगा। LUT in place of bond. LUT may be furnished after considering specified condition and safeguard, safeguard instead of bond. Either आपको बॉन्ड एग्जीक्यूट करना पड़ता है या LUT एग्जीक्यूट करना पड़ता है। गवर्नमेंट का इसमें नोटिफिकेशन है, अगर नोटिफिकेशन की कंडीशन फुलफिल करते हो तो LUT होता है, नहीं तो आपका बॉन्ड होता है। Okay, same procedure in case of supply to SEZ. अगर SEZ को सप्लाई कर रहे हो तो यही टाइम लिमिट अप्लीकेबल होगी अंडर बॉन्ड, क्योंकि SEZ सेक्शन 16 याद होगा तो एक्सपोर्ट आप दो केस में बोला जाता है, एक फिजिकल एक्सपोर्ट और दूसरा एक्सपोर्ट जो आप SEZ को सप्लाई कर रहे हो। तो अगर आप SEZ को सप्लाई कर रहे हो तो वो सिचुएशन में आपको जो टाइम पीरियड ऊपर दिया गया है उतना टाइम पीरियड में एक्सपोर्ट करना पड़ेगा और सेम प्रोसीजर अप्लाई होगी। इस बार एक सर्कुलर आया और इंपॉर्टेंट सर्कुलर, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। क्वेश्चन ये है कि समझ लो, ओके, आपने ध्यान से सुनना, आपने with in time period export नहीं किया, अगर with in time period export नहीं किया तो आपने टैक्स भी दे दिया और इंटरेस्ट भी दे दिया, लेकिन इसके बाद एक्सपोर्ट किया, तीन महीने बाद एक्सपोर्ट किया या एक साल बाद कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज में पैसा आया, तीन महीने बाद एक्सपोर्ट किया या एक साल बाद कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज में पैसा आया, तो वो सिचुएशन में ओके आपको जो है।
Refer okay, exporter would be entitled to refund of unutilized ITC, आपको अनयूटिलाइज्ड आईटीसी का रिफंड मिल जाएगा, या ऑप्शन टू होगा तो ऑप्शन टू में आईजीएसटी का मिल जाएगा। यानी विद इन टाइम, टाइम के बाद अगर आप एक्सपोर्ट करते हो, टाइम के बाद भी आप एक्सपोर्ट करते हो, तभी भी आपको ओके यहाँ पे जब एक्सपोर्ट करोगे तब आपका, आपने आपका जो टैक्स लाइबिलिटी आई थी और इंटरेस्ट आया था वो वापस आपको रिफंड मिल जाएगा। लेकिन ख्याल रहे टैक्स लाइबिलिटी और टैक्स लाइबिलिटी ही आपको रिफंड आएगी, इंटरेस्ट रिफंड नहीं आएगा, इंटरेस्ट नहीं आएगा। हाँ, जो आपने टैक्स पंद्रह दिन के अंदर दे दिया था क्योंकि एक्सपोर्ट नहीं कर पाए, ओके, जो यानी टैक्स दिया था मतलब क्या, जो आपके आउटपुट पर बारह लाख रुपए टैक्स लगा था वो आपने पे किया था, तो वो अगर आपने पे कर दिया है तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे, या आपने आईटीसी का रिफंड लिया होगा वो डिनाई हो गया है तो वो आपको आपने पे कर दिया पर बाद में एक्सपोर्ट किया, अगर बाद में आपने एक्सपोर्ट किया होगा तो उसका रिफंड आपको मिल जाएगा। चलिए, तो ये रूल नाइन्टी सिक्स ए जो है टाइम लिमिट वगैरह ऑप्शन वन में जब आप बॉन्ड या एलयूटी में एक्सपोर्ट करते हो। चलिए अब ऑप्शन टू, आप बॉन्ड एग्जीक्यूट नहीं कर रहे हो, मतलब आपका एक्सपोर्ट इनवॉइस है हंड्रेड लैक्स का, GST है ट्वेल्व लैक्स का, और आप बॉन्ड एग्जीक्यूट नहीं कर रहे हो, आप आईजीएसटी दे रहे हो, ओके, नेट आईजीएसटी दे रहे हो, क्रेडिट लेने के बाद, इनपुट और इनपुट सर्विस के बाद और कैपिटल गुड्स के बाद, और उसके बाद में जहां तक है पूरा रिफंड ले रहे हो। पर अभी ये ऑप्शन टू सिर्फ नोटिफाइड गुड्स और सर्विस में लगता है। ऑप्शन टू में एक फायदा बहुत लोग ले रहे थे, क्योंकि क्या है पता है क्या, ऑप्शन वन में जब आप एक्सपोर्ट करते हो तो आपको रिफंड सिर्फ आई और आई एस का ही मिलता है रूल एटी नाइन फोर में। ओके, एटी नाइन फोर में आई और आई एस का रिफंड मिलता है अगर आप अंडर बॉन्ड और एलयूटी एक्सपोर्ट करते हो। तो लोग क्या करते थे, ऑप्शन वन में नहीं एक्सपोर्ट करते थे, ऑप्शन टू में एक्सपोर्ट करते थे। ओके, जो सेक्शन सिक्सटीन फोर में दिया गया और सेक्शन सिक्सटीन फोर में जो ऑप्शन टू में एक्सपोर्ट किया गया, सुनना, ऑप्शन टू में एक्सपोर्ट किया गया सेक्शन सिक्सटीन फोर में, तो वो जो एक्सपोर्ट करते थे यहाँ पे ऑप्शन टू में, तो इसमें कैपिटल गुड्स के भी क्रेडिट ले लेते थे। और हाँ, ये एडजस्टमेंट करते थे, अगर आप दो मिनट में समझ सको तो क्रेडिट पूरा लेते थे इनपुट और कैपिटल गुड्स का, और जब रिफंड आता था तो ट्वेल्व का आता था। अगर ट्वेल्व का रिफंड आ रहा है तो इनडायरेक्टली पूरे क्रेडिट का रिफंड आता था, पूरे क्रेडिट का रिफंड आता था, इसलिए लोग ऑप्शन टू ऑफ करते थे। लेकिन गवर्नमेंट ने अब ये रिस्ट्रिक्ट कर दिया है और गवर्नमेंट ने कहा कि ऑप्शन टू सबको नहीं मिलेगा, ऑप्शन टू नोटिफाइड गुड्स या नोटिफाइड क्लास ऑफ पर्सन को ही मिलेगा। अब समझ लो जो भी है, अगर आपका नोटिफाइड गुड्स है, नोटिफाइड क्लास ऑफ पर्सन है और आप ये ऑप्शन ले रहे हो, सुनिएगा, आप ये ऑप्शन ले रहे हो, ओके, तो अब समझ लो इज अप्लीकेबल एंड आप ऑप्शन टू में हो। तो अगर आप ऑप्शन टू में हो तो प्रोसेस क्या है, प्रोसेस ये है कि आपका ट्रक गुड्स लेके जाएगा, ओके, पोर्ट पे जाएगा, तो ये एक्सपोर्ट क्लियरेंस के लिए जाएगा, इसका इनवॉइस आप G S T R one में अपडेट करोगे आपके G S T L portal पे, G S T N GSTN portal custom portal को ओके डेटा इन्फो एक्सचेंज कर देगा। कस्टम पोर्टल से ओके डेटा एक्सचेंज होने के बाद यहाँ पे कस्टम की प्रोसीजर कंप्लीट होगी। कस्टम की प्रोसीजर कंप्लीट होगी मतलब ये शिप को डिपार्चर मैनिफेस्ट वगैरह मिल जाएगा। जब ये शिप को डिपार्चर मैनिफेस्ट मिल जाएगा बेटा सुनिएगा, ये शिप को जब डिपार्चर मैनिफेस्ट मिल जाएगा तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे एक्सपोर्ट कंफर्म हो जाएगा। जैसे ही एक्सपोर्ट कंफर्म हो गया तो कस्टम पोर्टल से कंफर्मेशन चले गया। कस्टम पोर्टल से कंफर्मेशन किसको चले गया? GST पोर्टल को कंफर्मेशन जा चुका है कि भाई एक्सपोर्ट हो गया है। और उसके बाद में इसका रिफंड, रिफंड कस्ट जो रिफंड ग्राम करता है वो रिफंड कस्टम ऑफिसर ग्रांट करता है। और यहाँ पे refund application R F D zero one नहीं होता है, आपकी शिपिंग बिल, ये शिपिंग बिल ही रिफंड एप्लीकेशन मानी जाती है। शिपिंग बिल और ये शिपिंग बिल ही रिफंड एप्लीकेशन माना जाता है, रिफंड एप्लीकेशन माना जाता है, ठीक है। यहाँ R F G zero one नहीं होता है। तो एक बार फिर से, एक बार फिर से देखो, अगर आप ऑप्शन टू में नोटिफाइड गुड्स और सर्विसेज के केस में एक्सपोर्ट कर रहे होगे तो वो केस में आपने जो आईजीएसटी दिया, क्योंकि आपने बॉन्ड एग्जीक्यूट नहीं किया, तो आईजीएसटी का रिफंड के लिए ये पूरी प्रोसीजर लगती है जो 90 रीड विथ रूल 96 है। इसमें आप जीएसटी आर वन में ये एक्सपोर्ट इनवॉइस बनाओगे, आप जीएसटी आर वन अपडेट करोगे, थ्री बी में भी टैक्स टैक्स दोगे, आपका डेटा कस्टम डिपार्टमेंट को चले जाएगा। कस्टम डिपार्टमेंट ओके यहाँ पे डेटा वेरीफाई करेगा, आप अपनी शिपिंग बिल फाइल करोगे, आपका शिपिंग बिल फाइल करना ही एप्लीकेशन माना जाएगा। आपको स्पेशली इस केस में स्पेशली इस केस में सेपरेट एप्लीकेशन फाइल करने की कोई जरूरत नहीं है। गुड्स एक्सपोर्ट होने के बाद कस्टम पोर्टल कंफर्म कर देगा कि एक्सपोर्ट हो गया GST पोर्टल को, और इसका जो आईजीएसटी का 12 लाख रुपए का रिफंड आएगा, आईजीएसटी का 12 लाख रुपए का जो रिफंड आएगा ये कस्टम डिपार्टमेंट देगा, GST डिपार्टमेंट नहीं देगा। तो चलिए, अब ये जो मैं प्रोसीजर पढ़ रहा हूँ ये इतनी कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, कीप इन प्रायोरिटी भी। ओके, तो प्रोसीजर में अपना ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करना, रीड करके छोड़ देना। ओके, तो यहाँ देखो, अगर सप्लाई ऑफ गुड्स, तो specially refund of IGST of goods और सर्विस एक्सपोर्टेड आउटसाइड इंडिया, ओके, और आईजीएसटी का रिफंड है, आईजी आई आईटीसी का नहीं, आईजीएसटी का रिफंड है जो आईजीएसटी आपने पे कर दिया और ये ऑप्शन टू में पे कर दिया, ये ऑप्शन टू में आपने पे कर दिया। तो ये क्या कहता है देखो, okay, shipping bill deem to be an application of refund, इसमें आर एफ डी जीरो वन नहीं जाएगा, आपकी शिपिंग बिल ही एप्लीकेशन मानी जाएगी, आपकी शिपिंग बिल ही एप्लीकेशन मानी जाएगी, which is deemed to be filed only when person in charge due okay duly file a departure manifest, export report covering number and date of shipping bill and bill of export. Okay, uh, और आपकी शिपिंग बिल फाइल तब माना जाएगा जब यहाँ पे <clears throat> जो आपके शिप का अगर कस्टम याद होगा तो आपके शिप का ओके डिपार्चर मैनिफेस्ट फाइल हो गया, ओके, तो उस दिन ये माना जाएगा कि आपकी शिपिंग बिल फाइल होगी और रिफंड एप्लीकेशन अब एलिजिबल हो जाएगा। ओके, यहाँ पे जिसमें शिपिंग बिल और बिल ऑफ एक्सपोर्ट प्रॉपर है। Applicant has furnish valid return in GSTR three B. अब ख्याल रहे, मतलब ये क्या कि ठीक है आप अब जब आप एक्सपोर्ट करोगे तो ये एक्सपोर्ट का GSTR 1 में तो अपडेट करना ही पड़ेगा और 3B में भी इसका टैक्स देना पड़ेगा और आपको वैलिड रिटर्न जो है GST पोर्टल पे देना पड़ेगा। चलो okay, valid return GSTR 3B. If there is any mismatch between data furnished in shipping bill and statement of GSTR 1, such application for refund shall be deemed to have been filed on the date when such mismatch is rectified. अगर गवर्नमेंट को कोई मिसमैच मिला, क्योंकि ये जब गुड्स यहाँ से निकला तो 1000 क्वांटिटी है, आपने इनवॉइस अपडेट किया GSTR 1 में और GSTR 1 में 1000 क्वांटिटी आया और इधर शिपिंग बिल में 900 क्वांटिटी आ गया, अरे ये तो मिसमैच हो गया, ऐसे कैसे हो सकता है, क्योंकि ट्रक वहां तक जाने तक ओके कोई 100 क्वांटिटी गायब तो नहीं हो गई। ओके, तो शिपिंग बिल अगर 900 का ही है और ये जो है ये 1000 क्वांटिटी का है, या फिर कोई भी डिस्क्रिप्शन में मिसमैच हो गया या what ever it में भी, तो अगर कस्टम ऑफिसर को मिसमैच दिखा, मतलब जो GSTR 1 में डेटा आपने अपलोड किया है और यहाँ शिपिंग बिल फाइल करते वक्त जो भी मिसमैच दिखा, तो ये मिसमैच क्लियर करना पड़ेगा और ये मिसमैच क्लियर करने के बाद ही आपका ओके एप्लीकेशन फाइल माना जाएगा, तब तक रिफंड एप्लीकेशन फाइल हुआ ये नहीं माना जाएगा। Very important, applicant has undergone Aadhaar authentication in the manner provided in rule 10B। अब 10B में ध्यान से सुनिएगा, ओके, अगर IGST का रिफंड क्लेम करना है आपको, यानी ये प्रोसीजर 2 वाला रिफंड क्लेम करना है, तो आपको आधार ऑथेंटिकेशन करवाना जरूरी है अगर आपका आधार ऑथेंटिकेशन नहीं हुआ होगा। नाउ ये तो मैंने पढ़ा है आपको, transmission of export invoice to the custom portal. Invoice contain in GSTR 1 shall be transmitted electronically by common portal to custom portal and received a confirmation that relevant goods have been exported outside India. मतलब आपने जो इनवॉइस अपडेट किया GST पोर्टल पे इन GSTR 1, वो कस्टम पोर्टल पे चले जाएगा और कस्टम पोर्टल से एक्सपोर्ट होने के बाद कंफर्मेशन आ जाएगा कि हाँ एक्सपोर्ट हो गया। उसके बाद में सॉरी बेटा, उसके बाद में processing of refund claim. After receiving the information about valid return from the portal, okay, proper custom designated system shall process the refund. मतलब क्या, अब आपने जो है यहाँ पे सप्लायर ने GSTR 1 फाइल कर दिया और इस एक्सपोर्ट कंसाइनमेंट का IGST पे कर दिया, 3B फाइल कर दिया। इसका 3B फाइल होने के बाद और IGST पे करने के बाद, IGST देगा, क्यों? क्योंकि ये बॉन्ड एग्जीक्यूट नहीं कर रहा है। तो IGST पे करने के बाद ऐसे सिचुएशन में ध्यान सुनिएगा, यहाँ पे जैसे ही IGST पे हो गया, ये कस्टम डिपार्टमेंट को अपडेट हो जाएगा कि हाँ इसका 3B आ गया है। 3B आते ही कस्टम डिपार्टमेंट बाद में कस्टम डिपार्टमेंट उसको रिफंड ग्रांट करेगा। उसके बाद में next, okay, claim of refund shall be withheld where request has been received from jurisdictional commissioner of GST। लेकिन रिफंड कौन ग्रांट कर रहा है? कस्टम डिपार्टमेंट। और कस्टम डिपार्टमेंट को रिक्वेस्ट है कि नहीं नहीं, ओके, उसका विथहेल्ड करो रिफंड, या proper officer of custom determine that goods are exported in violation of custom act, या फिर कस्टम ऑफिसर को लगा कि कस्टम एक्ट की प्रोविजन फॉलो नहीं किया, या commissioner officer is of opinion that verification credential of exporter including availment of ITC by the exporter is consider essential before grant of refund. या फिर GST ऑफिसर को ऐसा लगता है कि नहीं, उसका क्रेडेंशियल एक बार चेक कर लेना चाहिए ओके रिफंड ग्रांट करने के पहले, या आईटीसी वगैरह चेक कर लेना चाहिए रिफंड ग्रांट करने के पहले। और ये तीन बातें मैंने चार्ट में यहाँ पे दी है। अगर ये तीनों चेकिंग प्रॉपर होती है ओके तब तक उसका रिफंड विथहेल्ड किया जा सकता है। ये चार्ट आप पढ़ सकते हो, मैंने सिंपल वे में दिया। रिफंड टू भूटान गवर्नमेंट, अगर भूटान गवर्नमेंट की ट्रीटी है और कोई गुड्स भूटान एक्सपोर्ट हो रहा है और हम रिफंड भूटान गवर्नमेंट को दे रहे हैं तो सप्लायर को रिफंड नहीं मिलेगा। ओके, इंपॉर्टेंट यहाँ पे, okay, not rule 96 procedure not applicable if if export has been made made purchases under the deem export और purchases under 0.1% of GST, ये आगे एक्सप्लेन करूंगा। Benefit allowed if exporter has received capital goods under EPCG scheme, ये तो हम बाद में देखेंगे। और लास्ट वाला point, supply of service, application for refund of IGST on service exported out of India shall be filed in GSTR 1। ये जो भी प्रोसीजर 2 लगी है, ये प्रोसीजर 2 गुड्स के लिए है। अगर सर्विस होगी तो सर्विस के लिए शिपिंग बिल एप्लीकेशन नहीं होगा, सर्विस के लिए आरएफडी 01 ही एप्लीकेशन होगा जहां आईजीएसटी का रिफंड है, जहां आईजीएसटी का रिफंड है और आईजीएसटी का ऑप्शन 2 में रिफंड है और सर्विस होगी तो हमारा पहला वाला प्रोसीजर यानी ये आरएफडी 01 वाला प्रोसीजर अप्लाई होगा। ओके, क्यों? क्योंकि सर्विस के केस में कस्टम डिपार्टमेंट पिक्चर में नहीं आता है। ठीक है, चलिए इसके बाद देखते हैं रूल 96 बी। रूल 96 बी क्या कहता है? Okay, recovery of refund of unutilized ITC, ये अच्छे से पढ़ के जाना। अनयूटिलाइज्ड आईटीसी और IGST export of goods where export proceeds is not realized, non realization of export proceed within the FEMA, where a refund of unutilized ITC IGST on export of goods has been paid to the applicant, मतलब आपको आइदर ऑप्शन 1 में आईटीसी का रिफंड दिया होगा 89(4 में, क्योंकि ऑप्शन 1 में अगर ऑप्शन 1 लेता हो तो 89(4 का रिफंड मिलता है, ऑप्शन 2 लेते हो तो पहले आईजीएसटी आपको पे करना पड़ता है, बाद में रिफंड मिलता है। तो जो भी आपको रिफंड मिल रहा है उसका पैसा आपको कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज में लाना पड़ेगा, और जितना टाइम लिमिट फेमा ने दिया, सुनना, जितना टाइम लिमिट फेमा में दिया उतने टाइम लिमिट में लाना पड़ेगा। अगर आप नहीं लाए फेमा के टाइम पीरियड में या एक्सटेंडेड टाइम पीरियड में, तो applicant shall deposit the refunded amount, जितना आपको रिफंड मिला उतना अमाउंट वापस करना पड़ेगा to the extent of not realise with interest within 30 days of expiry of said period. मतलब फेमा के टाइम पीरियड में नहीं लाया या जितना नहीं लाया टू that extent आपको रिफंड अमाउंट, वो प्रोपोर्शनेट रिफंड अमाउंट जो है आपको गवर्नमेंट को डिपॉजिट करना पड़ेगा with interest within 30 days. Within कितने दिन में कहा बेटा? 30 डेज में। Recovery of amount, if applicant failed and amount refunded shall be recovered as पर सेक्शन 73 74 की शो कॉज नोटिस जाएगी और इंटरेस्ट सेक्शन 50 का लगेगा। मतलब अगर आपने गवर्नमेंट को पैसा नहीं दिया तो फिर 73 74 की नोटिस आएगी और इंटरेस्ट भी लगेगा। Where sale proceeds or are not realized within the period allowed in FEMA, but RBI write off the requirement of realization of sale proceed on merit, the refund as applicant shall not be recovered. हाँ, समझ लो आपने पैसा फेमा के टाइम के हिसाब से नहीं लाया हुआ है, पर आरबीआई ने छोड़ दिया, आरबीआई ने कहा छोड़ो भाई मत लाओ। ओके, क्यों? क्योंकि कुछ मेरिट्स पे आपको अलाउ कर दिया कि भाई नहीं लाया सेल प्रोसीड्स तो भी चलेगा कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज में, तो फिर आपको जो रिफंड दिया गया वो रिकवर नहीं होगा। Subsequent realization of export process within the time frame of RBI. Now अब वो क्या कहते हैं कि चलो फेमा के हिसाब से आपने नहीं लाया, पर where sale proceeds are realized by applicant full or part after above amount recovered, applicant produce evidences within 3 months from the date of realization of sale proceeds, amount so recovered shall be refunded. In short वो क्या कहते हैं, चलो फेमा के टाइम पीरियड में नहीं लाया, पर नहीं लाया और आपने रिफंड वापस कर दिया, आपने रिफंड गवर्नमेंट को पे कर दिया विथ इंटरेस्ट, पर उसके बाद भी गवर्नमेंट क्या कहती है, चलो फेमा के टाइम पीरियड के बाद आपने बाद में लाया और एज पर आरबीआई कंडीशंस पे लाया और बाद में भी लाया, तो आपको फिर से हम रिफंड दे देंगे। गवर्नमेंट इतनी उपकार कर रही है, फिर से रिफंड देंगे, पर आपको सिर्फ रिफंड अमाउंट जो आपने पहले दिया उतने देंगे, इंटरेस्ट वापस नहीं करेंगे। ठीक है, तो ये था बेटा एक कंप्लीट प्रोसीजर यहाँ पे एक्सपोर्ट की। तो चलिए, अगर आप एक्सपोर्ट करते हो, ओके, यहाँ पे विदाउट बॉन्ड और एलयूटी, मतलब ऑप्शन 2 यहाँ लिख दो, अब हमारे डायग्राम का ऑप्शन 2, यानी विदाउट बॉन्ड और एलयूटी एक्सपोर्ट करते हो, यानी आप आईजीएसटी दे रहे हो, तो इसमें दो पार्ट किया, आप supply of goods without bond कर रहे हो या सप्लाई ऑफ सर्विस कर रहे हो। सप्लाई ऑफ गुड्स अगर करते हो तो आपको ये प्रोसीजर 2 के हिसाब से करना पड़ेगा, जहां शिपिंग बिल आपका एप्लीकेशन रहेगा, और सर्विस कर रहे हो तो आपका आरएफडी 01 रहेगा, जो प्रोसीजर 1 ऊपर दी गई वो लगेगा। तो आपको रिफंड क्लेम करने का टाइम लिमिट है 2 years from the relevant date. Okay, आपकी जो रिलेवेंट डेट है वहां से 2 साल के अंदर आप रिफंड कभी भी क्लेम कर सकते हो। Sir what do you mean by relevant date? Okay, relevant date, application of refund shall be filed within 2 years from the following dates. तो रिलेवेंट डेट क्या है? अब देखो आपके बुक में रिलेवेंट डेट्स मैंने एक ही क्वेश्चन में सबकी दे दी है, लेकिन यहाँ मैंने सिचुएशन वाइज रिलेवेंट डेट दी है। तो अगर आप साथ में बुक देखोगे तो बुक में एक ही क्वेश्चन है, explain the relevant dates in different situation, यहाँ एक ही इसमें दिया है। तो चलो ये सिचुएशन में रिलेवेंट डेट क्या है जब आप एक्सपोर्ट करते हो। अगर आपने एक्सपोर्ट किया बाय सी रूट तो शिप और एयरक्राफ्ट लीव्स इंडिया, यानी जब ये शिप इंडिया ओके छोड़ देगी, leaves India okay territorial water cross कर देगी, ओके वहां से 2 साल के अंदर आप अपना रिफंड क्लेम कर सकते हो आईजीएसटी का। ऑप्शन 2 में हम ऑप्शन 2 देख रहे हैं। और बाय लैंड रूट जा रहा है तो गुड्स पास कस्टम फ्रंटियर्स, और पोस्ट जा रहा होगा डिस्पैच ऑफ गुड्स।
अगर सर्विस होगा तो सर्विस के केस में क्या कंडीशन है, आपको पैसा कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज में लाना है, तो amount received after supply, the date of receipt of convertible foreign exchange और इंडियन रुपीस परमिटेड बाय आरबीआई। तो जिस दिन आपका कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज आया वहां से दो साल के अंदर आप कभी भी गवर्नमेंट को रिफंड क्लेम के लिए जा सकते हो। पर पैसा आने के बाद, कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज में पैसा आने के बाद, ओके, यानी आपने ओके सप्लाई कर दिया और पैसा बाद में आया, सप्लाई कर दिया और पैसा एक्सपोर्ट कर दिया और पैसा बाद में आया, तो जिस दिन पैसा आएगा वहां से दो साल के अंदर आप रिफंड के लिए जाओगे, उसके पहले नहीं जाओगे। और अगर आपको एडवांस में पैसा आ गया तो एडवांस में पैसा आ गया तो फिर जिस दिन इनवॉइस बनाया वहां से दो साल में, ओके, क्योंकि आपने अभी एक्सपोर्ट ही नहीं किया, इनवॉइस ही नहीं, समझ लो आपने सर्विस एक्सपोर्ट ही नहीं की, इनवॉइस ही नहीं बनाया और पैसा एडवांस में आ गया, पैसा अगर एडवांस में आ गया होगा कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज में तो फिर आपके दो साल, ओके, जिस दिन पैसा आया तब नहीं लिया जाएगा, जिस दिन आपने इनवॉइस बनाया तब लिया जाएगा। इंपॉर्टेंट पढ़ के जाना, ओके, कि रिलेवेंट डेट एक्सपोर्ट गुड्स में स्पेशली जहां आईजीएसटी का क्लेम हो रहा है वो कैसी रहेगी। उसके बाद में क्या यहाँ doctrine of unjust enrichment applicable है? नहीं, क्योंकि ये एक्सपोर्ट है, एक्सपोर्ट के में डायरेक्ट आईजीएसटी का रिफंड मिलता है। फॉर्म कौन सा होगा? अगर आप गुड्स एक्सपोर्ट कर रहे हो तो मैंने अभी बताया था शिपिंग बिल होती है, और आप सर्विस एक्सपोर्ट कर रहे हो तो आर एफ डी जीरो वन होता है। रिफंड अमाउंट क्या होगा? तो जो आईजीएसटी 12 लाख रुपए, ये ऑप्शन टू में आपने 12 लाख रुपए जो आईजीएसटी पे किए विथ क्रेडिट, वो 12 लाख का आईजीएसटी का रिफंड आपको मिल जाएगा। और डॉक्यूमेंट्स कौन से अटैच करने हैं? तो document statement containing number and dates of shipping bill, bill of export, और आपको एक्सपोर्ट इनवॉइस, यानी एक्सपोर्ट आपके रिफंड क्लेम के साथ एक्सपोर्ट इनवॉइस और शिपिंग बिल तो ऑलरेडी, क्योंकि आपका डॉक्यूमेंट ही शिपिंग बिल एप्लीकेशन माना जाता है। और सर्विस के केस में statement containing okay number and dates, number of number and date of invoice, relevant bank realisation, आपको प्रूफ लेके जाना पड़ता है कि आपका बैंक रियलाइज हो गया, ओके, और फॉरेन इनवर्ड रेमिटेंस सर्टिफिकेट देना पड़ता है। और थर्ड, ओके, थर्ड इसमें एक्सपोर्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होगी, तो statement containing number and date of export invoice, electricity अगर आपने एक्सपोर्ट की होगी तो details of energy exported, tariff per unit for export of electricity and copy of statement of schedule energy for exported electricity by the regional energy account, copy regional energy account और copy of agreement detailing the tariff per unit. ठीक है, ये इलेक्ट्रिसिटी का आपने पढ़ लेना, इतना इंपॉर्टेंट नहीं। और इस तरह से ये पेज हमने कंप्लीट कर दिया कि अगर आप एक्सपोर्ट करते हो ऑप्शन वन, ऑप्शन वन में तो प्रोसीजर देखा, पर एटी नाइन फोर तो मैं नीचे पड़ा होगा। ऑप्शन टू पे ओके आपने अगर एक्सपोर्ट किया होगा और आप आईजीएसटी का रिफंड क्लेम कर रहे हो जो नोटिफाइड केस में मिलता है, तो ये कंप्लीट प्रोसीजर अप्लीकेबल होगी। ओके, समझा क्या? समझा होगा और आपको बहुत अच्छा लगा होगा। ओके, एक बार रिकनेक्ट हो गए होगे तो बस अब आपको इससे रिलेटेड, इसमें सर एग्जाम के हिसाब से क्या इंपॉर्टेंट है?
मुझे नहीं लगता एग्जाम के हिसाब से कोई ज़्यादा ये प्रोसीजर आपको पढ़ के जाना है, पढ़ा दिया है, रीड करके जाओगे, टाइम पे याद आ गया तो अच्छी बात है। अगर आपको पढ़ के जाना है तो 96 ए का ऑप्शन 1 में रूल 96 ए का ये टाइम लिमिट पढ़ के जाना एग्जाम में कि अगर अंडर बॉन्ड एक्सपोर्ट किया तो कितना टाइम लिमिट है, इस पर सवाल पूछा जा सकता है। और ये वाला पढ़ के जाना 96 बी, अगर रियलाइज नहीं हुआ तो क्या कॉन्सिक्वेंसेस है, इसके ऊपर एक आधा थ्योरेटिकल क्वेश्चन आ सकता है। डन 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 डन, ओके चलिए डन। अब नेक्स्ट रिफंड देखेंगे डीम एक्सपोर्ट कॉन्सेप्ट। हाँ, डीम एक्सपोर्ट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट, ओके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट डीम एक्सपोर्ट। अब ये डीम एक्सपोर्ट क्या कहते हैं, देखो पहले मैं डायग्राम से समझा देता हूँ। समझ लो कोई ओके गवर्नमेंट के नोटिफाइड एक्सपोर्टर है, ठीक है, नोटिफाइड होगा, और आप जो है आप नॉर्मल मैन्युफैक्चरर हो गुड्स के, आप एक्सपोर्ट नहीं करते हो, लेकिन आप ऐसे नोटिफाइड लोगों को नोटिफाइड लोगों को सप्लाई करते हो जो आगे एक्सपोर्ट करते हैं। मतलब आप भगवान तक नहीं पहुंच सकते हो, तो चलो आप ऐसे पंडित साधु संत के पास पहुंच गए, उसको नमस्कार कर लिया तो आपका नमस्कार भगवान तक पहुंच जाएगा। ओके, आपका नमस्कार भगवान तक पहुंच जाएगा। तो आप रजिस्टर्ड पर्सन हो, गुड्स के मैन्युफैक्चरर हो, और आप गुड्स के जो मैन्युफैक्चरर हो, ध्यान से सुनिएगा, ओके, और आप ऐसे लोगों को सप्लाई कर रहे हो, ओके, ऐसे लोगों को सप्लाई कर रहे हो जो आगे एक्सपोर्ट करेंगे और जो नोटिफाइड है। नोटिफाइड में ओके, यहाँ पे जिसके पास ए ए मतलब एडवांस ऑथराइजेशन है, लिख देना यहाँ पे ए मतलब जिसके पास एक्सपोर्ट का एडवांस ऑथराइजेशन है, जो मैंने एफटीपी में आपको पढ़ाया, या जिसके पास ईपीसीजी स्कीम का ऑथराइजेशन है, या जो ईओयू है, एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट्स है। ओके, अगर इन लोगों को एक इंडिया का मैन्युफैक्चरर नोटिफाइड लोगों को गुड्स गुड्स सप्लाई कर रहा है तो ये ये डायरेक्ट एक्सपोर्ट तो नहीं माना जाएगा, पर डीम एक्सपोर्ट माना जाएगा। मतलब मुझे भगवान तक पहुंचना है तो डायरेक्ट तो नहीं, पर साधु संत को मैंने अगर पूजा अर्चना कर दी तो मैं समझ जाऊंगा भगवान तक पहुंच गया। तो इसका नाम दिया गया है डीम एक्सपोर्ट, इसका नाम दिया है डीम एक्सपोर्ट। समझ लो ये इंडिया का मैन्युफैक्चरर, सुनिएगा, इंडिया का मैन्युफैक्चरर ऐसे लोगों को एक्सपोर्ट कर रहा है, डीम एक्सपोर्ट कर रहा है, इनवॉइस वैल्यू एक लाख रुपए और उसका GST है ट्वेल्व थाउजेंड। तो मैन्युफैक्चरर के हिसाब से वो आउटपुट टैक्स हो गया और इनके हिसाब से वो इनपुट टैक्स हो गया। तो चलिए यहाँ गवर्नमेंट ने ओके रूल 89 4A में, ओके यहाँ गवर्नमेंट ने रूल, यस।
हाँ, यहाँ लिख देना रूल 89 4A, अगर आपका लिखा होगा तो ठीक है। तो गवर्नमेंट ने रूल 89 4A में यहाँ एक स्कीम दिया है। क्या स्कीम दिया है देखो, ये जो मैन्युफैक्चरर GST लगा रहा है, ओके, यहाँ पे GST देगा, ओके देगा, इनवॉइस में लगा के देगा, और बाद में, बाद में सप्लायर उसका, जो सप्लायर है उसका रिफंड क्लेम कर देगा। सप्लायर उसका 12,000 पहले इनवॉइस में क्या, क्या देगा, इनवॉइस में कैलकुलेट करेगा और बाद में रिफंड, यानी यहाँ पे रिफंड बाद में है, तो ओके यहाँ पे सप्लायर उसका रिफंड क्लेम कर सकता है। तो ये जो सप्लायर के लिए आउटपुट टैक्स था, तो supplier claiming refund 89 4A is applicable and refund allowed on following condition. दो कंडीशन है, documentary evidence statement containing number and date of invoice, यानी इनवॉइस की सारी डिटेल्स आपको देनी पड़ेगी रिफंड के साथ, और एक अंडरटेकिंग देनी पड़ेगी कि by recipient that he has not claim ITC and refund of such supply. तो एक अंडरटेकिंग इससे लेनी पड़ेगी कि इसने जो मैंने बिल में GST लगा के दिया, इसने उसका आईटीसी नहीं लिया है, इसने उसका आईटीसी नहीं लिया है और उसका रिफंड भी क्लेम नहीं किया है। अगर ये बंदा उससे अंडरटेकिंग लाता है कि इसका आईटीसी नहीं लिया गया और रिफंड नहीं लिया गया, उसने रिफंड भी क्लेम नहीं किया, तो सप्लायर को रिफंड मिल जाएगा। एक ऑप्शन ये है। और, और दूसरा ऑप्शन समझ लो सप्लायर रिफंड नहीं क्लेम कर रहा है, सप्लायर सीधा सीधा इनवॉइस लगा के भेज दिया, पैसा ले लिया, ओके, वो रिफंड के फॉर्मेलिटीज में नहीं जाता है। तो गवर्नमेंट कहती है ठीक है, वो सप्लायर रिफंड के फॉर्मेलिटीज में नहीं जा रहा है, तो जो खरीद रहा है, जिसका इनवर्ड है, जिसका इनपुट है और जो खरीद रहा है, हम उसको दो ऑप्शन देते हैं। पहला ऑप्शन, ये जो नोटिफाइड पर्सन है, अगर ये आईटीसी लेना चाहते हैं तो वो आईटीसी ले सकते हैं, वो आईटीसी लेना चाहते तो आईटीसी ले सकते हैं, ये 12,000 का, या वो रिफंड क्लेम कर सकते हैं। यानी ये रिफंड जो 89 4A में है, तो 89 4, 4A में रिफंड ये नोटिफाइड पर्सन को भी है। चलो, अगर वो आईटीसी लेना चाहते हैं, if ITC is claim by recipient then it, it will not be treated as 89 4A, फिर वो 89 4A का केस नहीं बोला जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, 89 4A का केस नहीं बोला जाएगा और आगे रूल 89 4 और 5 के कैलकुलेशन में कंसीडर नहीं होगा। डिटेल डिस्कशन बाद में करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट बाद में करेंगे। अभी बस इतना ही समझ लेना कि अगर रिसिपिएंट आईटीसी क्लेम कर रहा है तो रूल 89 4A का वो कंसीडर नहीं होगा। दूसरा, आईटीसी क्लेम कर रहा होगा, लेकिन समझ लो रिसिपिएंट आईटीसी नहीं क्लेम कर रहा है क्योंकि उसके वो आईटीसी एक्यूमुलेट नहीं करना है। आईटीसी इसलिए एक्यूमुलेट नहीं करना है क्योंकि उसके एक्सपोर्ट बहुत सारे, करेगा क्या आईटीसी एक्यूमुलेट करके, तो वो रिफंड क्लेम करना चाहता है। ओके, अगर वो रिफंड क्लेम करना चाहता है और वो रिफंड क्लेम करना चाहता है तो फिर 89 4A के अंडर वो रिफंड क्लेम कर सकता है। तो यहाँ 89 4A is applicable and refund allowed on following conditions. Okay, तो फिर रिसिपिएंट इसके 12,000 का रिफंड क्लेम कर लेगा।
उसको undertaking by supplier that he has not claim the refund, पर इस रिसिपिएंट को अब इसकी अंडरटेकिंग लेनी पड़ेगी कि सप्लायर ने उसका रिफंड नहीं क्लेम किया है। अगर सप्लायर ने उसका रिफंड नहीं क्लेम किया होगा तो ये नोटिफाइड पर्सन उसका रिफंड क्लेम कर सकता है। पर ख्याल रहे, बार बार एक वर्ड यूज कर रहा हूं कि ये नोटिफाइड पर्सन होना चाहिए, ये नोटिफाइड पर्सन होना चाहिए। Now important note, if refund is claimed under 89(4) then it shall not consider for calculation of net ITC etc. ये वाले पॉइंट पे मैं थोड़ा बाद में आऊंगा। चलिए अब ओके, डीम एक्सपोर्ट का मीनिंग क्या है? सेक्शन 239 कहता है deem export means supplies of goods notified under section 147। 147 कहता है government notify certain supplies as a deemed export whether goods are when where the goods are not leaves India but manufactured in India and payment received in Indian rupees and convertible foreign exchange. मतलब क्या, डीम एक्सपोर्ट जब आप ऐसे लोगों को सप्लाई करते हो, आप एक्सपोर्ट नहीं कर रहे हो पर आप इंडिया में मैन्युफैक्चर करके नोटिफाइड पर्सन को सप्लाई कर रहे हो, तो उसे डीम एक्सपोर्ट माना जाएगा। तो कि चार ही केसेस में डीम एक्सपोर्ट माना जाएगा। आप चार लोगों को सप्लाई करते हो, अगर आप ऐसे लोगों को सप्लाई करते हो जिसके पास एडवांस ऑथराइजेशन है, या ईपीसीजी स्कीम है, या ईओयू है, या supply of gold by bank और पीएसयू अगेंस्ट एडवांस ऑथराइजेशन, तो उसको डीम एक्सपोर्ट माना जाएगा। Important, person eligible to claim refund, recipient notified, recipient भी क्लेम कर सकता है और सप्लायर भी क्लेम कर सकता है, पर फिर एक में की अंडरटेकिंग उनको लेनी पड़ेगी। मैंने डायग्राम में आपको बता दिया है। डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से अटैच करना है और एविडेंसेस क्या होने चाहिए, ये मैंने यहाँ पे दे दिया, ये आप रीड कर सकते हो। डॉक्यूमेंट्स वगैरह तो ये आपको रीड कर सकते हो। अगर सप्लायर क्लेम कर रहा है तो कौन से डॉक्यूमेंट्स है और रिफंड क्लेम कर रहा है तो कौन से डॉक्यूमेंट्स है। इस तरह से मैंने रिफंड आपके आपको डीम एक्सपोर्ट बता दिया। तो डीम एक्सपोर्ट के केस में आप नो डाउट प्रोसीजर वन से ही, यानी हमने जो पहले पेज पे प्रोसीजर देखी वही प्रोसेस से जाओगे। आप एप्लीकेशन फाइल करोगे, ऑफिसर के पास आएगा, फिर वो एक्नॉलेजमेंट देगा, सिक्स डेज में ऑर्डर आएगी। तो आप रिफंड फाइल कर सकते हो two years from the relevant date. हाँ, जो आपकी रिलेवेंट डेट होगी, जो आपकी रिलेवेंट डेट होगी वहां से दो साल के अंदर आइदर सप्लायर रिफंड फाइल कर सकता है या रिसिपिएंट रिफंड फाइल कर सकता है। तो अगर सप्लायर फाइल कर रहा है तो दो साल फ्रॉम रिलेवेंट डेट और रिसिपिएंट भी two years from the relevant date. Okay, relevant date क्या? Date on which return relating to such deem export is furnish. मतलब जिस दिन सप्लायर ये एक डीम एक्सपोर्ट का रिटर्न फाइल करेगा, थ्री बी फाइल करेगा, ओके, तो जिस दिन ये डीम एक्सपोर्ट का थ्री बी फाइल करेगा वहां से दो साल, ओके आई रिपीट, वहां से दो साल में आइदर सप्लायर या रिसिपिएंट रिफंड क्लेम कर सकता है। क्या इसको डॉक्ट्रिन अप्लीकेबल है? तो ओके, अप्लीकेबल नहीं है। और doctrine sorry applicable in certain cases मतलब क्या? ओके, डॉक्ट्रिन अप्लीकेबल मतलब ये केस में अगर इसने अंडरटेकिंग नहीं दी तो डॉक्ट्रिन लगेगी, या ओके ये रिफंड क्लेम कर रहा है तो इसने अंडरटेकिंग नहीं दी तो डॉक्ट्रिन लगेगी, अदरवाइज फिर डॉक्ट्रिन नहीं लगेगी अगर अंडरटेकिंग आ गई तो।
Application form R F D zero one रहेगा। ओके, जितना आपने GST पे किया, तो आपने बारह हज़ार का GST पे किया तो आइदर सप्लायर को मिलेगा और रिसिपिएंट को उसका रिफंड मिलेगा। और डॉक्यूमेंट्स कौन से अटैच होने चाहिए तो मैंने नीचे दे दिए, तो ये डॉक्यूमेंट्स और एविडेंस आपको प्रोड्यूस करने पड़ेंगे। ओके, तो इस तरह से डीम एक्सपोर्ट का रिफंड आपको मिल जाएगा। और दोस्तों हमने एक कॉन्सेप्ट देखा डीम एक्सपोर्ट, आई होप आपको क्लैरिटी आई होगी। हाँ, तो चलिए दोस्तों आगे का डिस्कशन हम कंटिन्यू करेंगे। आई होप आपको ये दो तीन पेजेस कवर कर लिए मैंने, बहुत अच्छे से कवर कर लिए। अगर इतना भी आपको अच्छे से समझ गया तो बस अब आप क्वेश्चनर लीजिए और पॉइंट वाइज मैनर में पढ़िएगा। ये पूरी थियरी है, but I have tried my best to make in charts. Okay, आगे एक नेक्स्ट सेशन में कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जैसे Z R S, zero rated supply, okay, zero rated supply, inverted tax structure, ये दोनों पॉइंट पे बहुत अच्छा खासा हम डिस्कशन करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आई होप आज का सेशन आपको पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिएगा, यस लाइक जरूर कीजिएगा और आपके कमेंट्स जरूर दीजिएगा। Thank you so much.